चलिए दोस्त, हम लोग अपना आज का क्लास शुरू करते हैं। हम लोग कर रहे थे पार्टनरशिप। आ, चलो आज एक कॉन्सेप्ट से स्टार्ट करते हैं। लिखो, कॉन्सेप्ट का नंबर है कॉन्सेप्ट नंबर नाइन, और ये है बच्चे repayment of partners loan. Repayment of partners loan, repayment of partners loan लिखा। अब मैं आपको ये थोड़ा सा समझा देता हूं फटाफट, आप एक बार समझ लो, अभी लिखने का कोई जरूरत नहीं है, फिर इसको सम के थ्रू और भी अच्छे से समझेंगे। पहले एक मैं रफ आइडिया देता हूं। देख, अभी तक आप लोग Retirement में क्या सीख रहे हो कि लास्ट में जो Retiring Partner है उसका पैसा या तो कैश में दे देते हैं हम लोग, कैश में दे दे तो बात खत्म है, क्योंकि हम लोग एंट्री कर रहे हैं partners capital account debit to cash, काम खत्म। या फिर अगर अभी कैश नहीं दे रहे तो हम लोग बोल रहे हैं कि एक काम करो, लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर दो। मतलब हम लोग क्या कर देते हैं, partners capital account debit to retiring partners क्या कर रहे हैं, लोन अकाउंट में डाल दे रहे हैं। अब ये जो लोन में डाल दिए बच्चे, ये लोन का तो रिपेमेंट करना पड़ेगा, मतलब लोन का पैसा वापस करना पड़ेगा। और लोन का पैसा जब वापस करते हैं जनरली इंटरेस्ट जोड़ के वापस करते हैं। क्या जोड़ के वापस करते हैं? इंटरेस्ट जोड़ के। तो इसको जब रिपेमेंट करेंगे तो ये लोन अकाउंट कैसा दिखता है अपने को ये समझना है। तो एक तो क्या है इसमें ना दो तरीका का सिचुएशन बन सकता है रिपेमेंट में। क्या वो दो तरीका है मैं आपको वो समझाता हूं। मान लो कोई Partner सी है, ठीक है ना। अब सी का C's capital account debit to C's loan account में मान लो सब कुछ करके एक लाख रुपए आ गया। कितना रुपए आ गया? एक लाख रुपए आ गया। अब मैं तुमको बोल रहा हूं इस लोन को रिपेमेंट करना है। मैं दो केस का बात करूंगा, आप उस दो केस को समझना। मैं पहला केस ऐसे बोल रहा हूं कि मान लो ऐसे बोल रहा हूं, ये वाला फिगर को ना वन लाख ट्वेंटी बना देता हूं, चलेगा ना, आपको कोई दिक्कत थोड़ी नहीं। मैं बोल रहा हूं loan will be repaid in three equal installment uh, together with interest at the rate 10% per annum. Together with interest at the rate 10% per annum. अभी हैंडराइटिंग पे ध्यान मत देना, मैं बस आपको रफ में एक बार समझा रहा हूं कि क्या-क्या लैंग्वेज यूज करता है। तो ध्यान से पढ़ना, इस लैंग्वेज को बोल रहा है लोन will be repaid, हम लोग लोन का पैसा वापस करेंगे, रिपे करेंगे, किंतु कैसे करेंगे? थ्री इक्वल इंस्टॉलमेंट में। लॉजिक लगाओ, अपने पास टोटल कितना है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड।
इसको थ्री इक्वल इंस्टॉलमेंट में तोड़ना है तो तुम्हारा मन में कैलकुलेशन चालू हो जाएगा। वन लाख ट्वेंटी को अगर थ्री इक्वल पार्ट में तोड़ेंगे तो एक एक पार्ट कितने का है? चालीस हजार रुपया करके। इसके साथ हम लोग क्या देने वाले हैं? इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा एट द रेट कितना? टेन परसेंट। तो ये जो तुम्हारा लोन अकाउंट बनेगा, मान लो ये Partner का नाम सी है, तो जो सीज लोन अकाउंट बनेगा वो देखने में कैसा लगेगा उस पर कंसंट्रेट करना है। आपको अभी कुछ नहीं लिखना, अभी आप समझो। जैसे कि पहले दिन क्या हो रहा है, जिस दिन वो रिटायर कर रहा है उस दिन एंट्री बना C's capital to C's loan. मान लो ये तारीख है वन वन टू थाउजेंड ट्वेंटी, मान लेते हैं। तो हम क्या करेंगे, वन वन ट्वेंटी टू C's capital to C's loan, तो यहाँ बाई सीज क्या लिख देंगे, कैपिटल वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। बोलो पहला बात समझ में आया? अब क्या है, हम लोग लोन का इक्वल Repayment करेंगे तीन सालों में, तीन इक्वल पार्ट्स में करेंगे, तीन सालों में करेंगे, बट इंटरेस्ट जोड़ के। और याद रखना, interest is always given on outstanding balance. क्या बोला sir? Interest is always calculated on outstanding balance. नहीं सुने आप, interest is always given on outstanding balance. मतलब ईयर के एंड में हमको इंटरेस्ट का ड्यू एंट्री करना है। अच्छा पहले लॉजिकली सोच लो, हमको पार्टनरशिप फर्म को इस लोन पे इंटरेस्ट देना है कि लेना है? देना है। तो इंटरेस्ट देना है तो इंटरेस्ट मेरा खर्चा है कि इनकम है? खर्चा है। तो इंग्लिश में बोलेंगे एक्सपेंस है। और एक्सपेंस डेबिट होता है कि क्रेडिट? डेबिट होता है। तो इंटरेस्ट मेरा एक्सपेंस है तो इंटरेस्ट को डेबिट करेंगे, to interest to loan account में डाल देंगे। समझ में आ रहा है? मतलब किसको देना है? सी को देना है। तो सी के नाम का कौन सा अकाउंट है मेरे पास? लोन। तो लोन अकाउंट में डाल देंगे। तो एंट्री बन रहा है इंटरेस्ट टू लोन, तो लोन अकाउंट में जाके हम लिखेंगे बाय इंटरेस्ट। इसको बोलते हैं due entry, interest due entry. क्या एंट्री बोलते हैं? Due entry. और इंटरेस्ट will be calculated, मैंने समझा है, ऑन आउटस्टैंडिंग बैलेंस। मेरा आउटस्टैंडिंग बैलेंस मतलब लास्ट बकाया कितना है? वन लाख ट्वेंटी। अरे यही तो लास्ट बाकी है देना। हाँ, इस पे मुझे पूरे साल का इंटरेस्ट देना दस परसेंट, यानी कितना बनेगा? बारह हजार। और अब मैं ईयर के एंड में आके मुन्ना अपना लोन Repayment करूंगा, तो loan account debit to bank account. अब जब लोन का Repayment होगा मुन्ना, समझो फोर्टी थाउजेंड प्लस इंटरेस्ट देना है, टुगेदर विथ इंटरेस्ट देना है, तो टोटल मुझे कितना देना पड़ेगा? फिफ्टी टू। अब ये करके आप ईयर के एंड में आओगे बैलेंस करने के लिए, टू बैलेंस कैरेट डाउन लिखोगे। तो अब आप हिसाब लगाओगे, देखो आपका बैलेंस कितना आ रहा है, देखो एट्टी थाउजेंड आ रहा है क्या?
एटी आ जाएगा। अब जो ट्वेंटी का क्लोजिंग है वो ट्वेंटी वन का क्या बन जाएगा? ओपनिंग बैलेंस। पूरा कंसंट्रेशन स्क्रीन पे रखना मुन्ना, पूरा कंसंट्रेशन स्क्रीन पे रखना और मेरे आवाज पे ध्यान देते रहना। फिर से अगले साल ईयर के एंड में मुझे इंटरेस्ट को ड्यू करना पड़ेगा, तो इंटरेस्ट ड्यू करने का वही एंट्री है, by interest, and interest will be calculated on outstanding balance या फिर ओपनिंग बैलेंस बोल लो। ओपनिंग बैलेंस कितना था लोन का? एटी थाउजेंड, तो एट्टी थाउजेंड पे टेन परसेंट यानी इस साल का इंटरेस्ट कितना देना है? आठ हजार। इस साल जब मैं पेमेंट करने आऊंगा thirty one twelve twenty, loan account debit to bank account, forty thousand principal देना है प्लस आठ हजार का इंटरेस्ट देना है, यानी टोटल इंस्टॉलमेंट कितने का देना है? फोर्टी एट का इंस्टॉलमेंट पे करना है। बोलो बात समझ में आ रहा है? अब इसके बाद देखो ईयर के एंड में ट्वेंटी वन है, thirty one twelve twenty one to balance carry down कितना बच गया? फोर्टी बच गया। हाँ भैया ठीक है, ये वाला फोर्टी बच गया। अब अगले साल का ओपनिंग बनेगा one one twenty two by balance brought down कितना है? फोर्टी थाउजेंड। अब मैं ईयर के एंड में आके क्या करूंगा बोलो? इंटरेस्ट ड्यू करेंगे। क्या करेंगे? वर्ड पे ध्यान देना, इंटरेस्ट ड्यू, तो मैं लिखूंगा by interest. Interest will be calculated on outstanding balance. चालीस हजार का दस परसेंट इंटरेस्ट पर एनम था तो कितना हो गया? चार हजार। और फिर मैं थर्टी वन ट्वेल्व ट्वेंटी टू आके जब पे करूंगा, loan account debit to bank, principal कितना था? फोर्टी और इंटरेस्ट चार, टोटल कितना हो गया? फोर्टी फोर। और देखो अकाउंट खत्म। कुछ नहीं है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट जोड़ जोड़ के पेमेंट करते रहना है। एक तो तरीका ऐसे हो सकता है। दूसरा लैंग्वेज जो लोग कैसे बोलता है, मैंने बोला था दो तरीका बताऊंगा। एक तो ये तरीका हुआ जब वो लोग बोलेगा लोन को इक्वल पार्ट्स में तोड़ देना विद इंटरेस्ट देना है, एक तो ये हो गया। एक होता है ऐसे भी बोल सकता है, वो लोग ना इंस्टॉलमेंट का अमाउंट बना के दे देगा, नहीं समझा, बना बनाया इंस्टॉलमेंट दे देगा। मतलब ऐसे लिखा, लिखा हुआ मिलेगा, loan will be repaid at the rate fifty thousand every year for first two years and balance in third year. और तुमको बता दिया मान लो interest at the rate ten percent per annum. मतलब यहां पर क्या कर रहा है देखो, हम लोग लोन रिपे करेंगे किंतु पहला दो साल पचास पचास हजार ही देंगे। मतलब पचास पचास मतलब ये जो पचास हजार दे रहे हैं ना, ये बना बनाया इंस्टॉलमेंट है, मतलब ये इंटरेस्ट जोड़ के लोग बोल दे रहा है पचास से ज्यादा नहीं भैया, पचास हजार दे दो चुपचाप, हर साल पचास हजार दो, कब तक? पहला दो साल, और बाकी जो बच जाएगा वो थर्ड ईयर में दे देना।
मतलब अब यहाँ क्या डिफरेंस हो रहा है, इसको अकाउंट को देखोगे तो समझ में आएगा। अगर ऐसे बात नहीं समझ में आ रहा it's okay, घबराने का जरूरत नहीं है। यही लोन अकाउंट अब कैसा दिखेगा इस पे जरा कंसंट्रेट करो। मैं इसलिए बोल रहा हूँ, बस स्क्रीन पे अगर नजर बनाए रखे तो आप समझ जाओगे। अब देखो क्या हुआ ना, वन वन ट्वेंटी को C's capital to C's loan, तो बाई सीज कैपिटल बोल के टान के लेके आओ। कितना था, एक लाख, नहीं एक लाख नहीं था, एक लाख बीस हजार हो गया। अब हमारा नियम क्या है, ईयर के एंड में हम इंटरेस्ट ड्यू करते हैं, तो यहाँ भी इंटरेस्ट ड्यू करेंगे, भले ही इंस्टॉलमेंट बना के दिया हो, इंटरेस्ट तो होगा ही साल भर का। और रूल वही है, interest will be calculated on outstanding balance. तो लास्ट आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है, 120, इस पे 10% यानी 12,000 का इंटरेस्ट हो जाएगा। अब मैं इंस्टॉलमेंट पे करने आऊँगा 31/12/20 को, loan account debit to bank. मजा का बात है, लोग बना के दे दिया इंस्टॉलमेंट 50,000, तो पे कर दो। और फिर पता चल गया अभी भी कितना रुपया देना बाकी है, तो टू बैलेंस कैरेट डाउन, जरा सा हिसाब कर लो, 82 आना चाहिए, 120 प्लस 12 माइनस 50, ये देखो 82 आ गया। अब डिफरेंस समझ पा रहे हो? पहला वाला में देखो मैं अलग से इंटरेस्ट जोड़ के दिखा रहा था, यहाँ पर अलग से नहीं, ये बना बनाया इंस्टॉलमेंट है। मतलब अगर आप मन की आँखों से देखो, ये एग्जाम में नहीं दिखाना, आपकी मन की आँखों से देखने का बोल रहा हूँ, इस 50,000 में ना प्रिंसिपल भी है, इंटरेस्ट भी है। इसमें इंटरेस्ट 12,000 है। कैसे पता चला? क्योंकि इस साल का इंटरेस्ट कितना है, 12,000, और इसमें प्रिंसिपल है बाकी रुपया, मतलब 50,000 माइनस 12,000 यानी 38,000 का प्रिंसिपल रिपेमेंट हुआ। दिखाना नहीं है पर आपको समझना पड़ेगा कि जो 50 मैंने पे किया है, इसमें इंटरेस्ट 12 चला गया होगा और बाकी प्रिंसिपल पेमेंट हुआ है। अब देखो अब अगले साल कैसे होगा सर, हड़बड़ाओ नहीं सर, आप सिर्फ देखते रहो सर, आपको ये सब लिखना नहीं है, मैं पूरा सम के थ्रू आपको सब लिखवा दूँगा, आप टेंशन मत लो। मैं वन वन ट्वेंटी वन को ओपनिंग बैलेंस आएगा लोन का, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 82 है। अब सोचो ईयर के एंड में मैं इंटरेस्ट का ड्यू मारूँगा, due entry by interest, interest will be calculated on outstanding balance which is 82। 82 पे कितना परसेंट बोला था, 10, यानी 8200। अब सेकेंड ईयर भी, ईयर के एंड में जब मैं लोन रिपेमेंट करूँगा, loan account debit to bank, second year भी कितना पे करने बोला है, 50। तो ज्यादा सोचने का जरूरत नहीं है, 50 पे कर दो। हाँ, तुम मन में सोच सकता है कि जो 50,000 है ना, इसमें से ये जो 8200 है ये तो इंटरेस्ट गया है, बाकी 41,800 जो बैलेंस है वो प्रिंसिपल रिपेमेंट हुआ है, पर वो आपको एग्जाम में अलग से दिखाने का जरूरत नहीं है। बस आप क्या करोगे, 31 12 21 टू बैलेंस कैरी डाउन दिखा दो। हाँ तो 82,000 है तेरी, 82 प्लस ये कर दिया माइनस पचास हजार, आप ठीक ही बोल रहे हो, 40,200 ना, तो ये बैलेंस बचेगा 40,200 का बैलेंस बचेगा। और, और 22 में जाके मैं ओपनिंग बैलेंस बनेगा ये, 40,200। अब इसमें इंटरेस्ट होगा ईयर के एंड में 31/12/22 को by interest. Interest will be calculated on outstanding balance, तो इसके ऊपर 10%, तो ये बनेगा 4020। किंतु थर्ड ईयर में आके मैं 50 पे नहीं करूंगा, मैंने बोला था बैलेंस विद इंटरेस्ट देना, तो जो भी बैलेंस बचा है वो टू बैंक करके खत्म कर दे। नहीं समझा? मतलब 40,200, 4200 प्लस इंटरेस्ट का 4020, तो दोनों मिला के आ रहा है 44,220, ये पेमेंट होगा। तो मेजर ये दो तरीका है लोन रिपेमेंट का। दो तरीका में डिफरेंस समझो। पहला वाला तरीका में इंस्टॉलमेंट बना के नहीं दिया था, हमको बनाना पड़ रहा था, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट जोड़ जोड़ के। सेकंड वाले में बना बनाया इंस्टॉलमेंट है, तो वहां अलग से इंटरेस्ट जोड़ने का कुछ नहीं है। अगर आप accounting सोच रहे हो तो accounting में तो कोई दम ही नहीं है। हम कर क्या रहे हैं, पहले इंटरेस्ट ड्यू कर रहे हैं, फिर लोन का रिपेमेंट हो रहा है, फिर बैलेंस हो रहा है। इंटरेस्ट ड्यू हो रहा है, समझो बात को, लोन का रिपेमेंट हो रहा है, फिर बैलेंस बच रहा है, बस और तो कुछ है ही नहीं इसमें। देख मैंने कोशिश किया सबसे आसान तरीके से समझाने का, समझ में आया? ठीक है, चलो सर Retirement तो खत्म हो गया। अब अगला यूनिट की तरफ चलते हैं। ये अपना है unit number 5, death of a partner. Death समझते हो? खलास, समझ रहे हैं? अब क्या है डेथ में, पहले सुन लो 2 मिनट मेरा बात, बहुत ही आसान सा पॉइंट है, कुछ नहीं है। मान लो एबीसी Partner है, अब इसमें से मान लो जो Partner सी है उसका डेथ हो गया, डेथ, डेथ हो गया मतलब मर गया, और बाकी Partner लोग डिसाइड किया कि they will continue their partnership business. तो ये जो डेथ वाला सिचुएशन है, it is also reconstitution of firm. क्योंकि यहां पर मैं बोलूंगा फिर से वही लाइन जो मैं पहले से चिल्लाता आ रहा हूं, एबीसी का पुराना पार्टनरशिप खत्म और ए और बी का नया पार्टनरशिप शुरू। तो again it is a case of reconstitution of firm, क्योंकि बच्चे ये रिकंस्टिट्यूशन ऑफ फर्म है, सारा कहानी सेम है। एक्चुअली अगर आप मेरे से पूछोगे ना तो Retirement और डेथ में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। देखो दोनों में फर्क क्या है ना, Retirement में जो Partner है ना वो अपनी मर्जी से जाता है, किंतु डेथ में जो Partner है ना, भगवान की मर्जी से जाता है। तो बात समझो, दुनिया में जो सबसे सिंपल इंसान पाए जाते जानते हैं वो लोग कौन से प्रजाति के होते हैं? अकाउंटेंट लोग। एकदम एकदम हम लोग एकदम एकदम मासूम आदमी लोग होते हैं। हम लोग कोई दुनिया का मोह माया से मतलब नहीं, हम तो बस इतना ही समझते हैं वो जा रहा है, कैसे जा रहा है उससे मतलब नहीं है, अपनी मर्जी से जा रहा है, भगवान की मर्जी से कि पड़ोसन की मर्जी से, हमको क्या मतलब है, हम तो बस इतना ही समझते हैं कि वो जा रहा है। तो जाते वक्त आपने जो जो एडजस्टमेंट सीख रखा है ना, सारा वही काम करना है। मेरा बात समझ में आ रहा है? सारा का सारा चर्चा का विषय वही है, और आधा से ज्यादा मैं सिर्फ एक ही लाइन बोलूंगा, already done, already done, already done. मैं आपसे बात करता हूं, आप टेंशन मत लो। मतलब अगर आप मेरे से बोलोगे सबसे पहला बात क्या करना चाहिए हमें इसमें, मैं बोलूंगा न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। और मैं कुछ नहीं सिखाने वाला, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी डन इन Retirement. अरे वही तो है, एबीसी जा रहा है, सॉरी एबीसी है, इसमें सी जा रहा है, तो तुमको तो सिखाया हुआ था एबीसी थ्री टू वन, सी चला गया तो कौन बचा? ए और बी, तो न्यू रेशियो क्या होगा ये आपको पता ही है। तो इसमें मैं टाइम वेस्ट नहीं कराना चाहता आपका, मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। अब जब भी कोई Partner जाता है ना, वहां बात उठता है गेनिंग रेशियो का, और गेनिंग रेशियो आपको सिखाया हुआ है new profit sharing ratio minus old ratio, Retirement में वही है। तो मैं दोबारा बोल के आपका टाइम वेस्ट क्यों करूं बच्चे, वही बात। तीसरा पॉइंट जो हम लोग को डिस्कस करना चाहिए वो है एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट्स और लॉसेस। और सर इसका वही रूल है, accumulated profit and losses shall be distributed among old partner in their old profit sharing ratio. मतलब ए बी सी Partner है, इनका रेशियो थ्री टू वन है, मान लो सी लुढ़क गया और उसके बाद ए और बी का नया रेशियो फाइव इज टू थ्री है, तो जो भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट लॉस है वो ए बी सी तीनों में बांटा जाएगा in their old ratio three to one. अब मुझे नहीं लगता कि इसमें आप ज्यादा कुछ बोलना है, इतना बार बोल दिए हैं, एडमिशन से चिल्ला रहा हूं, और अगर अब भी नहीं समझ में आया तो पाप का घड़ा आपका भर चुका है, गंगा जी में नहाने का समय आ गया है, जाना गंगा जी में डुबकी लगाना, देखना निकलोगे ही नहीं। हाँ, आगे अगला जो चर्चा करना है वो है हमारा revaluation of assets and liabilities. और इसका भी वही है, सारा एसेट लायबिलिटी रीवैल्यू होगा and revaluation profit and loss shall be distributed among old partner in their old profit sharing ratio. बोलो अभी तक कुछ नया बात बोला है क्या? नहीं। अगला पॉइंट ऑफ डिस्कशन है that is goodwill adjustment.
और फिर से मैं बोलूँगा same to same, copy the paste, gaining partner to sacrificing. अब लिखाने का भी मूड ही नहीं, इतना बार लिख लिए। अब अगर हम लिखाएँगे हमको पता तुम कुछ फेंक के मार देगा हमको, तो हम ऐसा रिस्क नहीं लेंगे भाई, हमको पता तुम लोग चैंपियन बन गए इसके अंदर। यहाँ तक तो ठीक चल रहा है। सिक्स पॉइंट जो आएगा वो नया पॉइंट है, that is broken period profit और लॉस। ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट और लॉस, ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है, इसको थोड़ा सा मेरे से समझ लोगे तो काम हो जाए। बोलो भैया, अगर आप मेरे से पूछते हो ना भैया डेथ और Retirement में क्या डिफरेंस है, मेरे से पूछते हो, मैं बोलता हूँ सिर्फ एक चीज का डिफरेंस है, सुनना, वर्ड्स पे ध्यान देना। जो Retirement है ना, Retirement वो डेट देख के होता है। सर क्या देख के? Date, date, D A T E, date, तारीख देख के होता है, अपनी मर्जी का तारीख होता है। किंतु जो डेथ होता है ना, डेथ, जो डेथ होता है ना, डेथ, वो डेट देख के नहीं होता है, वो कभी भी हो सकता है। या हम आज, आज के दिन ही जाएँगे, ये डिसाइड करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। कुछ लोगों के लिए आसान है, किंतु मैक्सिमम इंसान के लिए थोड़ा मुश्किल है कि मैं आज ही जा रहा हूँ। मेरा बात समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ आपको? तो भैया हिसाब क्या है कि समझो थोड़ा सा बात, कि मान लो एक गिवन ईयर है, मान लो पिछला साल गया 2022, अब नया साल चालू हुआ 23, 1 1 23 चालू हुआ, अब ये साल खत्म कब होगा? 31/12/23। अब मान लो मेरा तीन Partner है ए, बी और सी, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो मान लेते हैं five is to three is to two है। और मैं बोलता हूँ मान लो फर्स्ट अप्रैल 23 को सी का डेथ हो गया। हाँ भैया तो आपको क्या दिक्कत है? नहीं मेरे को क्या दिक्कत है सी का डेथ से, बट बात समझो, ये चलता हुआ साल के बीच में ना बेचारा मरा है। Retirement, Retirement आप लोग करते हो जितना सम, उसमें ये ज्यादा झमेला नहीं है, उसमें जनरली ईयर के एंड में या ईयर के स्टार्टिंग में हो जाता है Retirement, तो झमेला झंझट नहीं है। तो भैया आप बीच में मर गया तो आपको क्या दिक्कत है? क्या दिक्कत है accounting वाइज समझो, वो वन फोर्थ तक जिंदा था, वर्ड पे ध्यान देना, जिंदा था, तो जिंदा था तो वो Partner था, किंतु जब मर गया उसके बाद वो Partner रह सकता है क्या? भूत पार्टनरशिप में अलाउड नहीं है एज पर the act. Act में कहीं नहीं लिखा कि भूत अलाउड है। मेरा बात समझो तो भैया समझो, जितना दिन जिंदा था वो ऐसा Partner जिंदा था ना, तो जितना दिन वो जिंदा था वो उतना दिन का प्रॉफिट लेके जाएगा, उसको उतना दिन का प्रॉफिट देना पड़ेगा। मतलब समझो ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये तो पूरा साल है, पर वो जिंदा पूरा साल नहीं था, वो यहाँ देखो तीन महीना जिंदा था, तो इसको मैंने नाम दे दिया ब्रोकन पीरियड। पूरा साल नहीं है ना, तो तोड़ा हुआ है, तोड़ा हुआ है, तो मैंने इसको क्या नाम दे दिया, ब्रोकन पीरियड। तो जब वो Partner डिसीज Partner है ना, वो ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट भी लेके जाएगा।
ब्रोकन पीरियड समझ गया? ईयर के स्टार्टिंग से लेके मरने के दिन तक का, जिस साल डेथ हुआ है उस साल के स्टार्टिंग से मरने के दिन तक का वो अपना शेयर ऑफ प्रॉफिट भी लेके जाए। तो तुरंत तुम बोलेगा भैया इजी है, एक काम कीजिए ना, पता कर लीजिए तीन महीने का प्रॉफिट कितना है। हम बोला कैसे पता करें? बोले इजी है, पीएल बनाइए, निकाल लीजिए तीन महीने का प्रॉफिट। नहीं नहीं, मतलब पीएल ईयर के एंड में बनता है, बीच में नहीं बनता है। आप याद करो जब भी पीएल बनाते थे ऐसे लिखते थे फॉर the year ended, याद आ रहा है? तो वो ईयर के एंड में बनता है, ईयर के बीच में नहीं बनता। तो फिर भैया कैसे पता चलेगा तीन महीने का प्रॉफिट? अब ये डिपेंड करता है कि पार्टनर्स लोग के बीच में किस तरह का क्लॉज है। जब भी पार्टनरशिप डीड वगैरह बनता है ना, उसके अंदर जनरली डेथ क्लॉज डाला जाता है। वर्ड पे ध्यान देना, क्या बोला? डेथ क्लॉज, मतलब in the event of death कि डिसीज पार्टनर को प्रॉफिट कैसे दिया जाएगा। तो मान लो आपको कहीं लिखा हुआ है कि डिसीज पार्टनर का जो प्रॉफिट है वो average profit of last three years के हिसाब से दिया जाएगा। वर्ड पे ध्यान देना, क्या बोला मैंने? Average profit of last three years, मतलब year one, year two, year three आपको दे देगा। अब लास्ट तीन साल का प्रॉफिट है, मान लो एक साल का बोलता है पचास हजार है, एक साल का बोलता है एक लाख है, और एक साल का मान लो बोलता है सेवेंटी फाइव है। तो इसका एवरेज करना है अपने को। तो मैं एवरेज कैसे करूंगा? एवरेज करना आता है? हाँ, तीनों को प्लस कर लो, fifty plus one lakh plus seventy five divided by three, fifty plus one lakh plus seventy five divided by three किया, लो जी एवरेज प्रॉफिट आ गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो इसका मतलब Partner सी को हम कितना दे देंगे? सेवेंटी फाइव मत देना गधेड़ा, ये एवरेज प्रॉफिट निकला है ना, ये एक एक साल का प्रॉफिट है, तो मतलब ये एवरेज प्रॉफिट कितने दिन का है? वन ईयर का है। मतलब ये लोग ये बोलना चाह रहे हैं सेवेंटी फाइव का मतलब है कि एक साल का प्रॉफिट सेवेंटी फाइव है।
थ्री बाई टू।
भाई अगर ये तीन साल का प्रॉफिट है, इसको एवरेज किया मतलब मोटा मोटी एक साल में कितना प्रॉफिट कमाता है? सेवेंटी फाइव, तो ये एक साल का प्रॉफिट है। सी क्या पूरा एक साल जिंदा था? नहीं भैया, तीन महीना जिंदा था, तो उसको तीन महीना का प्रॉफिट मिलेगा। तो सुनो ना, सेवेंटी फाइव थाउजेंड एक साल का प्रॉफिट है, तीन महीना कितना होगा? थ्री बाई ट्वेल्व, तो seventy five thousand into three divided by twelve, eighteen thousand seven fifty. इसका मतलब सी कितना लेके जाएगा? एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी। बिल्कुल गलत गधेड़ा, ये एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी तो तीन महीने का प्रॉफिट है। तीन महीना का प्रॉफिट में सिर्फ सी का हिस्सा होगा क्या? तीनों पार्टनर तो था, तो ये, ये ना, ये तीनों पार्टनर का प्रॉफिट है, हमको तो सी का हिस्सा निकालना है। तो सी शेयर कितना होगा? तो एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी में इधर देखो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में सी का शेयर टू बाई टेन है, तो इसमें से टू बाई टेन हम सी को देंगे। मेरा बात समझ रहा है? टू डिवाइडेड बाई टेन यानी थ्री सेवन फाइव जीरो सी को मिलेगा।
हाँ, क्या बुझ नहीं सका भैया? एवरेज प्रॉफिट किया तो ये कितने साल का प्रॉफिट है? एक साल का। तीन साल का एवरेज निकाला है, मतलब seven on an average every year में कितना कमाता हूं? सेवेंटी फाइव। तो एज पर द जो मैंने क्लॉज बोला कि एक साल का प्रॉफिट सेवेंटी फाइव आ गया, एक साल में से Partner जिंदा कितना महीना था? तीन महीना। तो मुझे तीन महीने का प्रॉफिट देना है, तो मैंने पता किया तीन महीने का प्रॉफिट, पर ये जो तीन महीने का प्रॉफिट ये तो पूरे फर्म का प्रॉफिट है ना, फर्म का प्रॉफिट है ना, वर्ड पे ध्यान देना, फर्म का प्रॉफिट है ना, कोई एक जन का प्रॉफिट नहीं, पूरे फर्म का। पूरे फर्म में सी का कितना शेयर है? टू बाई टेन। तो वो तीन महीने में वो अपना शेयर टू बाई टेन लेके जाएगा। अब ये कोई जरूरी नहीं है कि एग्जाम में वो लोग हमेशा एवरेज बोलेंगे, तो मैंने एक एग्जांपल दिया। अब तुमको बोलेगा लास्ट ईयर का प्रॉफिट को बेस मान लो, तो लास्ट ईयर का जो भी प्रॉफिट होगा उसको एक साल का प्रॉफिट मान के निकल जाओ। अब ये डिपेंड करता है कैसे बोलेगा, जैसे भी बोलेगा निकाल लेंगे, इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है मुन्ना। अब वो लोग अपना क्लॉज कैसे बनाया है ये मैं कैसे बताऊंगा, वो दो Partner के बीच का बात है। जब मियां बीबी राजी तो क्या करेगा काजी, सुना है ना ये वाला डायलॉग है भी? हाँ, तो जैसे बोलेगा वैसे निकाल लेंगे। पर समझने का बात क्या है, ये थ्री सेवन फाइव जीरो ये ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट ये डिसीज Partner सी को मिलेगा। सी को प्रॉफिट बांटेंगे, प्रॉफिट कहां से बांटते हैं, कौन से अकाउंट से प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है? सर बचपन में सीखे हैं पीएल अप्रोप्रिएशन, मतलब अगर आप पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना रहे हो तो आपको अगर सी के दे रहे हो तो क्या लिखोगे, to C's capital three seven five zero, ये होना चाहिए। किंतु फिर से दिक्कत क्या है, आप एंट्री सोच रहे हो मन में कि भैया प्रॉफिट बांटेंगे तो PL appropriation account debit to C's capital three seven five seven, मुझे अच्छा लगा आप ये सोचे तो, किंतु ये सही नहीं है, थोड़ा गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भैया पीएल अप्रोप्रिएशन कब बनता है? पीएल के बाद। पीएल के बाद मतलब ईयर के एंड में, पर ये प्रॉफिट में ईयर के एंड में थोड़ी ना बांट रहा हूं, बीच में बांट रहा हूं यार, बीच में, स्टार्टिंग में भी नहीं, बीच में बांट रहा हूं। तो पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट तो अवेलेबल ही नहीं है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसके बदले एक टेम्पररी अकाउंट खोलते हैं, उसका नाम है पीएल सस्पेंस अकाउंट। क्या नाम से अकाउंट खोल देते हैं? हाँ, सस्पेंस। पीएल ही है, अप्रोप्रिएशन है पता नहीं, पीएल है पता नहीं, सस्पेंस है, तो क्या नाम रख दिया, पीएल सस्पेंस। तो जब प्रॉफिट बांटोगे तो एंट्री क्या होता है, PL suspense to deceased partners capital. Deceased partner समझ गया ना, जो मर गया, इंग्लिश में बोल रहा हूं। अब थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज देता हूं, ये आपको जरूरत नहीं है। ईयर के एंड में ये सस्पेंस अकाउंट है ना, ये अप्रो में क्लोज हो जाता है। नहीं समझा? ईयर के एंड में जाके यहां पर to PL suspense three seven five zero लिखा जाएगा, ईयर के एंड में जाके।
हाँ, पर अपने को उतना नहीं जानना है, बस आपको, आपको पूछेगा ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट का जर्नल एंट्री क्या, तो क्या बोलोगे? PL suspense account debit to C's capital, deceased partners capital. नहीं समझा? तो ये सातवां नंबर, हम्म, सातवां नहीं छठा ही तो है, तो इसके नीचे ये कचरा हटा दूं थोड़ा सा, तो इसके नीचे हम लोग एंट्री लिखेंगे। लिखो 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 मेरे साथ साथ, ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट के लिए profit and loss suspense account debit to deceased partners capital account. ओए, लिखा? अब सुनो मेरा बात, सुनने के लिए रेडी हो? पक्का? अब लास्ट में जाके Partner को उसका पैसा वापस करना है, नहीं समझा मैं? मतलब मैं बोल रहा हूं फाइनल Repayment, फाइनल दूर तरह की Repayment टू डिसीज Partner. बोलो तो डिसीज Partner को जब हम फाइनली पैसा देंगे, सारा पैसा इकट्ठा कर लिए कि इतना रुपया देना है, नहीं समझा, पांच लाख रुपया आया, तो इसको Repayment करने का एंट्री क्या होगा? मान लो एबीसी में, मैं ऐसे बोल रहा हूं एबीसी Partner है, सी का डेथ हुआ है, अब पता चल गया सब एडजस्टमेंट करके सी का पांच लाख रुपया देना है, तो सी को जब पांच लाख रुपया देंगे तो क्या एंट्री करेंगे बोलो तो? बोलो रे बाबा, हम बोल रहे हैं कि सी का डेथ हो गया ना, हाँ मान लो मैंने सारा एडजस्टमेंट कर लिया और एडजस्टमेंट करने के बाद लास्ट में सी के कैपिटल में फाइव लाख रुपीस का बैलेंस बचा है, मतलब I need to repay C how much, five lakh. आज मैं इसको कैश में रिपे कर दे रहा हूं, तो एंट्री क्या करूंगा बताओ? C's capital account debit to cash account करके कितना लिखोगे? फाइव लाख। ये एंट्री तुम करना, मैं नहीं करूंगा, मैं हाथ जोड़ता हूं, मैं सी को पैसा नहीं दे पाऊंगा। सर क्यों, क्या बात है? लॉजिकली सोचो, सी तो मर गया ना कि जिंदा है? पहले बोलो सी मर गया कि जिंदा है? सर सी तो मर गया। तो अगर तुम सी कैपिटल टू कैश लिख रहे हो, मतलब तुम सी को पैसा दे रहे हो हाथ में, मतलब अगर सी को पैसा देना तो इस दुनिया में तो नहीं दोगे, दूसरा दुनिया में जाना पड़ेगा, मतलब तुम पैसा देने के लिए दूसरा दुनिया में जाने के लिए रेडी है। भाई तुम चले जाना, तुम संत आदमी हो, मैं मोह माया में से ग्रसित आदमी, मैं कैसे जाऊंगा? मैं दूसरा दुनिया में नहीं जाने वाला, मैं सी को डायरेक्ट पेमेंट नहीं करूंगा, मैं सी के लीगल एयर को पैसा दूंगा।
सी को तो दे नहीं पाएंगे ना, लॉजिकली सोचो आप। तो उसका जो लीगल एयर है, हम लोग टेक्निकली बोलते हैं एग्जीक्यूटर। क्या बोलते हैं उसको? एग्जीक्यूटर। सी के एग्जीक्यूटर को पैसा देंगे, मतलब एंट्री क्या बनेगा, ध्यान से समझना। C's capital account debit to C's executor account, पहले डाल दो पांच लाख रुपए, समझा क्या? सी के कैपिटल से निकाल के एग्जीक्यूटर अकाउंट में डाल दिया। अब फिर एग्जीक्यूटर को पे करोगे तो C's executor account debit to cash या बैंक, जो इच्छा लिखना लिख के पेमेंट करो। नेट में अगर कोई बच्चा सोच रहा है तो उसको वही एंट्री दिखाई दे रहा है, पर हर चीज का नेट नहीं है ना, आपको लॉजिक समझना पड़ेगा कि मैं सी के हाथ में पैसा नहीं पकड़ा रहा हूं, सी तो गयो, उसको अगर पैसा पकड़ाना है दूसरा दुनिया में जाना पड़ेगा, तुमको जाना है तुम जाओ भाई, मैं तो नहीं जा रहा, मैं उसका पैसा उसके एग्जीक्यूटर का डब्बा में डालूंगा, फिर एग्जीक्यूटर को पेमेंट करके दिखाएंगे। मतलब जब फाइनल Repayment करेंगे तो एक नहीं दो, कैपिटल से पहले कहां डालेंगे? एग्जीक्यूटर में, और फिर एग्जीक्यूटर को फिर पेमेंट करेंगे टू कैश या टू बैंक करके। आपने की बुझते पारछे, क्या आपको बात समझ में आ रहा है? श्योर, पक्का? तो इसको थोड़ा सा मैं लिखवा दूं। हम्म हम्म हम्म। मतलब आप कचरा बड़ा करते हैं, ठीक है, पर ये कचरा से ही समझ में आता है, जरा सोचो, अगर मैं कचरा ना करूं तो इतना क्लियरली समझ में भी नहीं आएगा। तो मैं वही समझा रहा था कि दो एंट्री करना पड़ जाएगा। पहला है deceased partners capital account debit, C's capital account debit, ठीक है ना, to deceased partners executor. Executor समझ गया ना, उसका घर वाला, लीगल है, एग्जीक्यूटर अकाउंट। पहले एग्जीक्यूटर को पकड़ा दिया, अब इसको पैसा देना पड़ेगा, तो executor account debit deceased partners executor account debit to bank करके खत्म करो। हमारी मांगे पूरी करो। भैया सुनो ना, भैया क्या, भैया सुनो ना पहले आप मेरा बात, क्या सुनना है भैया? एक पीछे हमको बताओ, जैसे सी का डेथ हो गया तो जाते जाते क्या क्या रुपया लेके जाएगा टोटल बता सकते हो? मैक्सिमम तो मैक्सिमम वो क्या क्या चीज लेके जाएगा? हम्म, मैं बताता हूं। मतलब अगर आप ये पूछना चाह रहे हो जो फाइनल Repayment हो रहा है उसमें क्या क्या चीज जोड़ के पेमेंट होगा, तो आंसर है डिसीज पार्टनर का सब कुछ जोड़ देना। डिसीज पार्टनर के नाम का अपने पास जो चीज है ना, सारा चीज जुड़ जाएगा। नहीं समझा? टोटल पेमेंट जो होगा उसको क्या चीज का पेमेंट होगा, मेरा बात समझो मैं क्या बोल रहा हूं। टोटल जो पेमेंट करोगे, टोटल पेमेंट, तो क्या क्या चीज जुड़ेगा उसका टोटल पेमेंट में? तो मेरा बात समझो, उसका कैपिटल अकाउंट का बैलेंस जुड़ेगा, उसके कैपिटल में जितना बैलेंस था पहले से वो सारा बैलेंस देना पड़ेगा उसको। उसके करंट अकाउंट में जितना, अगर, अगर फिक्स फ्लक्चुएटिंग याद है ना, हाँ, तो करंट अकाउंट अगर कुछ है तो उसका बैलेंस भी उसको पकड़ा देना। इसके बाद उसको मिलेगा शेयर इन एक्यूमुलेटेड, हाँ, शेयर इन एक्यूमुलेटेड, इसको थोड़ा सा उधर घसका देते हैं, अच्छा रहेगा। Share in accumulated profit and losses, वो अपना शेयर लेके जाएगा एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट लॉस में। अच्छा, वो लेके जाएगा share in, share in revaluation, share in revaluation profit और लॉस, ठीक है ना। वो अपना गुडविल में भी शेयर लेके जाएगा, शेयर इन गुडविल भी लेके जाएगा। और एक चीज लिखूंगा तो आपको मजा ही आ जाएगा, share in joint life policy and separate life policy, क्योंकि जेएलपी भी आता है सोचो उस वक्त, तो जेएलपी का भी हो जाएगा। अच्छा, वो लेके जाएगा। इसके अलावा ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट भी लेके जाएगा, ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट में शेयर लेके जाएगा। मैं शेयर लिखना भूल गया वर्ड, किंतु आप समझ गए ना, तो मैं लिख ही देता हूं, नहीं तो बोलेगा आप शेयर नहीं लिखे तो हम तो पूरा ही दे दिए। हाँ, आप लोग तो मेरा इतना बात सुनते हो ना, तो share in broken period profit लेके जाएगा। ब्रोकन पीरियड समझ गए ना, जितना दिन जिंदा था। और लास्ट बात सुनो, सुनो ना, सुन नहीं रहे तुम लोग, सब सुन तो रहे हैं, कान से सुनेंगे ना, कान से सुनेंगे, हाँ कान से ही सुनने बोल रहे हैं, सुनना। जैसे कि एक तो चीज विजुअलाइज करो, मान लो एक गिवन ईयर है जो चालू हुआ वन वन ट्वेंटी थ्री, अब एंड होगा thirty one twelve twenty three, अब इसका डेथ हो गया वन फोर ट्वेंटी थ्री। तो ये जो डिसीज Partner है ये तीन महीना जिंदा था ना, Partner था, तो तीन महीना का उसको रेम्यूनरेशन भी मिलेगा। मतलब जितना दिन जिंदा था उतना दिन का सारा रेम्यूनरेशन का अगर हकदार है तो वो भी दे देना। कौन सा रेम्यूनरेशन सही है भैया? अरे वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, मैं क्या बोल रहा हूँ वर्ड पे ध्यान देना। Partner सैलरी, पार्टनर्स का जो अगर कोई कमीशन वमीशन है तो वो सब दे लो। अगर कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स है तो वो सब भी उसे टान के लेके आना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा, प्लस नहीं करना पड़ेगा, माइनस। अच्छा ड्राइंग्स है तो माइनस करना पड़ेगा, वो सब तो माइनस में बाद में बात कर रहा हूं, पहले मैं बताना चाह रहा हूं जितना भी रेम्यूनरेशन है टिल डेट ऑफ डेथ, हाँ अनटिल एंड अदरवाइज उनका डीड में कोई और बात लिखा हो, डीड में और क्या बात हो सकता है? मान लो डीड में ऐसे बोला कि जिस साल डेथ होगा उस साल हम रेम्यूनरेशन नहीं देंगे, तो डीड लिख दिया तो डीड ही फाइनल है, फिर तो बात सुनना पड़ेगा। नहीं समझा मेरा बात? हाँ, किंतु अगर डीड में कुछ नहीं बोला है तो उसको कहां तक का रेम्यूनरेशन भी मिलना चाहिए, जब तक वो जिंदा था। हिंदी बात समझ लो, जब तक वो जिंदा था, डेथ ऑफ डेथ तक, इंग्लिश में बोल रहा हूं। अब डीड तुमको बोल रहा है भले ही Partner वन फोर को मर जाए फिर भी हम उसको पूरा साल का रेम्यूनरेशन देंगे। कहां लिखा है? डीड में। तो हम जो बोल रहे हैं उसको भूल जाना, डीड ही फाइनल है भाई। नहीं अभिमन्यु भैया तो बोले थे जिस दिन मरेगा उस दिन तक हम तो ज्यादा नहीं देंगे, डीड गया तेल लेने। ना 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 ना, डीड मतलब तुम्हारा क्वेश्चन पेपर है। प्रैक्टिकल लाइफ में डीड देखोगे, अभी तुम्हारा क्वेश्चन पेपर में लिखा है Partner मरा है वन फोर को, किंतु हम उसको इंटरेस्ट एंड कैपिटल देंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक को। फिर अभिमन्यु भैया गया तेल लेने, फिर वो मत बोलना भैया बोले थे वन फोर तक दे दो ना, क्वेश्चन बोल रहा है ना थर्टी वन ट्वेल्व दे देना। मतलब क्वेश्चन पेपर ही भगवान है, जो बोलेगा मान लेना, नहीं बोला अगर कुछ तो इतना रखना कि रेम्यूनरेशन देना पड़ेगा till the date of death. समझ में आ रहा है? तो यहां पर ऐसे लिख देता हूं, आपको देना पड़ेगा remuneration till date of death. हाँ, क्वेश्चन अगर कुछ और बोल दे तो वो होगा, मैं बार बार चिल्ला रहा हूं, मैं बाद में मेरा माथा मत खराब करना कि भैया आप नहीं बताया, आप नहीं बताया, आप नहीं बताया, ऐसे मत करना मेरे साथ। अच्छा ठीक है भैया, remuneration till date of death हो गया। और क्या, और क्या, और क्या, और क्या? और सुनो ना, अगर कोई, मैं ऐसे यहां माइनस लिख रहा हूं, माइनस, अगर कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का चर्चा किया गया है या फिर सिर्फ अगर कोई ड्राइंग्स है तो वो सब माइनस हो जाएगा। मेरा बात समझ रहे हो? माइनस हो जाएगा। अब लास्ट में जाके जो बैलेंस है ये उसका फाइनल पेमेंट, इतना रुपया का फाइनल पेमेंट हो जाएगा। बस यही फाइनल पेमेंट करना पड़ता है डिसीज Partner। मोटा मोटा ये दे दो, काम खत्म हो जाएगा तुम्हारा। समझ गया ना? अरे हिंदी बात है, जितना बनता है उसका देके खत्म करो, हाथी घोड़ा जो देना है दो, खत्म करो, इतना बाकी नहीं चलेगा बात। भैया ऐसे नहीं चलेगा मतलब भाई सम वम नहीं करोगे, मैं कब बोला नहीं करूंगा, पहले यहां तक लिखो फिर ना सम में जाएंगे कि पहले ही चले जाए सम में। गजब बात करते हो। चलो हमारे पास सम है, भर भर के सम है। सम का बात करता हूं मैं तो भर भर के सम रखा हूं।
हम्म, हो गया लिखना, ठीक है। तो एक काम करो, डेथ वाले सेक्शन में आ जाओ बुक में, इसमें चालू करते हैं सम नंबर वन से। और भाई आप लोग मेरा स्टाइल तो जानते ही हो, आप लोग के पास तो ये है ऑलरेडी। आप एक बार ये सम को खुद से पढ़ लो और उसके बाद मैं अपने स्टाइल से पढ़ के आपको करा दूंगा। और फिर से बोल रहा हूं, जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं यहां मुझे पॉज करो, पहले पूरा क्वेश्चन एक बार रीड करो बच्चे, ये नियम बना लो सर, मैं बोलूं चाहे ना बोलूं, क्वेश्चन रीड करो पहले, उसके बाद मेरा डिस्कशन सुनो, ठीक है। चलो पॉज करो, पॉज करो। चलो बच्चे, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब एक बार क्वेश्चन पढ़ लिए होंगे, उसके बाद मैं कहानी शुरू करता हूं। देखो क्या मांगा है, पहले वो पढ़ते हैं। मांग रहा है गिव नेसेसरी जर्नल एंट्रीज, तो ज्यादा काम नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ क्या बनाना है, जर्नल एंट्रीज। मैं इधर देखता हूं क्या बोल रहा है, देखो the balance sheet of seed plant flower as on thirty first December was as under. भाई साहब बैलेंस शीट दिया है तीन पार्टनर का, सीड प्लांट और फ्लावर का। हाँ भैया ठीक है, क्या बोल रहा है इसके अंदर, ये जरा ध्यान से देखना। मैं बोल रहा हूं बैलेंस शीट के बाद बोल रहा है, अच्छा जर्नल बनाना है ना, तो मेरा तो तरीका है, मैं तो वो तरीका में नहीं गया, रुक जाओ, मैं पहले अपना जर्नल का जगह रख लेता हूं। ये सब तो हटाओ, मैं लिखा जर्नल, जैसे जैसे डेटा मिलते जाएगा आपको पता है मैं वैसे वैसे लिखते जाता हूं। मैं पढ़ा पहले ट्रेड पेबल, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है सर। अच्छा, इसके बाद मिला मुझे जनरल रिजर्व, अरे ये तो मेरा एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, it shall be distributed among old partner in their old ratio. और मैं नीचे पढ़ा, यहां लिखा हुआ था the profit sharing ratio of seed plant flower, ये five by ten, three by ten, two by ten, मतलब five is to three is to two है। और हाँ, और एक बात, ये बैलेंस शीट दिया थर्टी फर्स्ट दिसंबर टेन का, किंतु ध्यान से देखो on first May eleven plant died, ये जो प्लांट है ना इसका डेथ हो गया। कब डेथ हुआ किंतु ध्यान देना, फर्स्ट मई इलेवन, मतलब जनवरी में जिंदा था, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मतलब ऐसे बोलिए चार महीना जिंदा था। ठीक है, छोड़ो वो सब बात। जनरल रिजर्व मिला, it should be distributed among old partner in their old ratio, तो इसका जर्नल एंट्री बनेगा जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, तुम पूरा लिखना, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, to seeds capital, seed plant and flower, seed plant and flower.
Seed plant flower, seed plant flower. कितने का जनरल रिजर्व था? 5000। और इसको तोड़ने का रेशियो क्या बोला था? ओल्ड रेशियो मतलब 532। अच्छा, इसको 532 में बांटेंगे तो ये आएगा 2500, 1500 एंड 1000। समझ आ गया? तो जनरल रिजर्व को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया old partner in their old ratio. आगे बढ़ो, क्या बोल रहा है? तीनों Partner का कैपिटल दिया है तो ठीक है, हमको कोई मतलब नहीं है। फिर बोल रहा है एसेट में fix asset, trade receivable, bills receivable, inventories, bank balance, तो सब नॉर्मल ही है। आगे बोलता है goodwill should be valued 3 years purchase of average profit of 4 years and the profits were 7 8 9 10। Profit भी दे दिया। तो पहले तो गुडविल निकालना पड़ेगा, फिर गुडविल का एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो मैं चला गया, एक पेज लग जाएगा जर्नल एंट्री में मोटा मोटा। तो मैं वर्किंग नोट 1 करने चला गया, valuation of goodwill, that is valuation of goodwill, a valuation of goodwill. अच्छा, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में मुन्ना, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में क्या करेंगे बोलो तो?
Average profit.
सबसे पहले निकालेंगे average profit of last 4 years. मुझे फिगर्स देखने दो। 10,000, 13,000, 10,000 plus 13,000 plus 12 and 15, okay 12,000 और 15,000। हाँ, एवरेज निकालना है, 4 टर्म्स है तो डिवाइडेड बाई 4, तो ये आ रहा है 10, 13, 12, 15 डिवाइड बाई 4, 12,500 आ रहा है। किंतु गुडविल इक्वल्स टू आपको पता है average profit multiplied by number of years purchase, और नंबर ऑफ ईयर्स परचेज समय कितना बोला है 3, तो it will become 37,500। ये तो गुडविल का वैल्यूएशन हुआ, पर मुझे तो गुडविल का एडजस्टमेंट करना है, तो उसके लिए मैं बनाऊँगा गुडविल एडजस्टमेंट टेबल। मैं बनाऊँगा goodwill adjustment table, goodwill adjustment table. एक का नाम था सीड, एक का नाम था प्लांट और एक का नाम था फ्लावर। पहले आप काम क्या करना है, जो आपका गुडविल है ना 37,500, हाँ, in old profit sharing ratio बांटना है। और ओल्ड रेशियो क्या था, five is to three is to two बांटना है।
तो पहला शायद 18750 आ रहा है, दूसरा वाला 11250 आ रहा है, उसके बाद आ रहा है 7500। फिर आपको तोड़ना है goodwill in new profit sharing ratio. आपने क्वेश्चन पढ़ रखा है, मैं दिखा देता हूं। लास्ट लाइन में लिखा हुआ था, देखो, seed and flower agreed to share profit loss in future in कौन सा रेशियो? थ्री इज टू टू। तो नया रेशियो थ्री इज टू टू है, प्लांट तो डाई हो गया, तो थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड को डिवाइड करना है, तो पहला वाला आएगा सीड का ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड और दूसरा आदमी का आ रहा है फिफ्टीन थाउजेंड। ठीक है सर, ऐसा भी कोई खास बात नहीं है, ठीक ही चल रहा है। Eighteen seven fifty minus twenty two five hundred, negative आ रहा है थ्री सेवन फाइव जीरो, नेगेटिव मतलब गेन। इलेवन टू फिफ्टी पॉजिटिव आ रहा है मतलब सेक्रीफाइस। सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड नेगेटिव आ रहा है मतलब गेन। तो इसका एंट्री बनता है गेनिंग पार्टनर टू सैक्रिफाइसिंग। तो गेनिंग कौन कौन है? सीड है ना, हाँ, seeds capital account debit three seven five zero, flowers capital account debit seven thousand five hundred, to plants capital account eleven thousand two fifty. Seed plant flower, seed plant flower. अब मैं तो जर्नल एंट्री कर रहा हूं, तो मुझे अपने मेन सम में ये जर्नल एंट्री दिखाना पड़ेगा, मुझे अपने मेन सम में ये जर्नल एंट्री दिखाना पड़ेगा। हाँ सर, तो मैं यहां तक सारे बच्चे लिख लिए होंगे, मैं उम्मीद करता हूं लिख लिया सबको। मैं आगे चला अपने मेन सम में और मुझे जर्नल एंट्री शो करना था, तो मैं जर्नल एंट्री शो कर रहा हूं, यही वाला तुम भी लिख लो, seed flower debit to plant. देखो सर, यहां तक किसी को दिक्कत है, कोई डाउट है, कोई तकलीफ है, शंका आशंका दुविधा जिज्ञासा, कोई ज्ञान की पिपासा नहीं। अब आगे पढ़ने दो, मैं गुडविल का बात कर लिया, फिर बोला the deceased partner to be given share of profit up to the date of death. मैं जितना दिन जिंदा था उतना दिन तक का, मतलब चार महीना का। हाँ, ऑन द बेसिस ऑफ, क्या बेसिस बोल रहा है, द प्रीवियस ईयर, बोला प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट को बेस मानो। भैया सुनना, इसका डेथ कौन से ईयर में हुआ है पहले ये बताओ।
2011। तो 11 का प्रीवियस ईयर क्या होगा? 10। तो जो 10 का प्रॉफिट 15,000 है, बोलता है इसको बेस मान लो, मतलब ये एक साल का प्रॉफिट है और जितना दिन जिंदा था उतना दिन का प्रॉफिट दे दो। तो मेरे को ना एक वर्किंग करने का मन हो रहा है, देखो आप समझ पाओ तो बहुत अच्छा बात है, नहीं समझ पाओ तो और अच्छा बात है। सर क्या? कुछ नहीं। किसका डेथ हुआ था? प्लांट। तो प्लांट शेयर इन प्रॉफिट और ब्रैकेट में लिख दिया कब से कब तक का प्रॉफिट है ये, from 1/1/2011 to 1/4/11, that is कितना मंथ जिंदा था? 4 मंथ। मेरा बात समझ में आ रहा है? लैंग्वेज समझ में आ रहा है? तो मैं बोल रहा हूं कि भैया एक साल का प्रॉफिट ये लोग बोला है 15,000, प्लांट 4 महीना जिंदा था तो 4 मंथ्स का प्रॉफिट कितना होगा? 4/12। तो जैसे ही 4/12 के तो 4 महीना का प्रॉफिट मिला। इसमें सी का शेयर कितना था? तुम भूला सी बोल रहा हूं, प्लांट का शेयर कितना था? 3/10। तो ये 4 महीना का प्रॉफिट में 3/10 जो है वो किसका शेयर है? प्लांट का शेयर है। अच्छा मैं बहुत ज्यादा फास्ट तो नहीं बोल दिया? तो ये आ रहा है 1500। तो प्लांट का ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट कितना है? 1500। और ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट बांटने का एंट्री था profit and loss suspense to plants capital हो जाएगा। तो मैं यहां तक लिख लिया, आप भी सब लिख लिए होंगे। मैं चला गया अपने जर्नल एंट्री में, वहां पर लिख रहा हूं profit and loss suspense account debit to plants capital. और मुन्ना एक बात और बोलूं, सुनोगे मेरा बात? सर बोलो ना, कौन मना किया है? ये फिगर 1500 है। एक, एक, एक एक्स्ट्रा नॉलेज, अगर मान लो आपको तो इस समय बोला नहीं है, अगर बैलेंस शीट बनाने बोल देता, सुनना ध्यान से, क्या बनाने बोलता, तो बैलेंस शीट में पीएल सस्पेंस बैलेंस शीट के एसेट साइड में आता, क्योंकि इसका डेबिट बैलेंस है ना, और ये अभी तक कहीं क्लोज तो हुआ नहीं है, तो मतलब ये अकाउंट में बैलेंस है, तो बैलेंस शीट में दिखाना पड़ेगा। तो अगर ये क्लोज नहीं हुआ है तो ये बैलेंस शीट के कौन साइड में दिखाएंगे? एसेट साइड में दिखाएंगे। पर इस समय जरूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि बैलेंस शीट बैलेंस शीट नहीं बोला। सर ठीक है सर, ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट हो गया भैया, और बताओ। फिर बोलता है fix asset were depreciated by 10%। तो नहीं, जो फिक्स एसेट है ना 40,000 का 10% मतलब 4,000 से कम हो जाएगा, मतलब रिवैल्यूएशन टू फिक्स एसेट होना चाहिए। खत्म नहीं हुआ, रुको और एक बात है, अब bill of 1000 was found worthless. Worthless समझते हो, कोई यूज का नहीं है, मतलब बिल्स रिसीवेबल को 1000 से कम करना है, ये जो बिल रिसीवेबल है इसको भी 1000 से कम करना है, मतलब इसका भी वही होगा रिवैल्यूएशन टू बिल्स रिसीवेबल। मैं कर दूंगा एक साथ। These are not to affect goodwill.
बोलता गुडविल में इफेक्ट नहीं करेगा। तो हमको क्या पता गुडविल में कैसे इफेक्ट, हम तो सीखे नहीं अभी तक ऐसा कुछ इफेक्ट, तो होता भी नहीं है सर, तो बेकार आपको कंफ्यूज कर रहा है। वैसे फाइनल में आओगे तो पता चलेगा गुडविल में कैसे इफेक्ट होता है, अब इस लेवल में बात नहीं है इसलिए लिखा है, हाँ अभी का बात नहीं है, छोड़ो कोई बात नहीं, हम इसलिए बोले ना, हम लोगों को तो पता नहीं है कुछ होता है तो छोड़ दिया, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो हम करेंगे entry revaluation account debit to fix asset चार हजार, टू फिक्स एसेट चार हजार एंड टू, और क्या था वो, बिल्स रिसीवेबल, बिल्स रिसीवेबल एक हजार से कम करने बोला था ना। अच्छा अच्छा, आप लोग पहले से सम पढ़ रखे हैं, बताओ और कोई रिवैल्यूएशन का स्टोरी है? नहीं सर, तो रिवैल्यूएशन का कोई स्टोरी नहीं है, तो अल्टीमेटली रिवैल्यूएशन में डेबिट बैलेंस है, डेबिट बैलेंस मतलब लॉस है, and revaluation loss shall be distributed among old partner in their old ratio. Old कौन है? सीड प्लांट फ्लावर। तो एंट्री बनेगा रिवैल्यूएशन लॉस बांटने का, C's capital debit, plants capital account debit, flower full फूल, इंग्लिश वाला फूल नहीं रहे, हिंदी वाला फूल, flower capital debit to revaluation.
ऊपर इधर भी सेम था, देख देख के छाप दी।
ये फाइव थाउजेंड था, इसको five is to three is to two में बांटेंगे। अरे तेरी कैसा गंदा हैंडराइटिंग निकल रहा है। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड और थाउजेंड आएगा। रिवैल्यूएशन लॉस भी बांट दिया सर हमने, और मुझे उम्मीद है मेरे से पहले ही आप लोग कर ही लिए होंगे, मेरा थोड़ी ना कोई इंतजार कर रहा होगा। चलो आगे, फिर क्या बोलता है देखो, a sum of seven seven five zero was to be paid immediately and the balance was to remain as loan with the firm at nine percent per annum as interest. अच्छा अच्छा, बोल रहा है अब लास्ट में पैसा देना पड़ेगा ना, किसको? प्लांट को नहीं, प्लांट के एग्जीक्यूटर को। तो बोलता है उसमें से सेवन सेवन फाइव जीरो दे दो, बाकी लोन के जैसे ट्रीट कर लो। तो पहले तो ये पता करना पड़ेगा कि प्लांट को देना कितना है, तो वो कैसे पता चलेगा? कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो मजा का बात क्या, सुनो मेरा बात अब ध्यान से सुनना, मैं तीनों Partner का कैपिटल नहीं बनाऊंगा, मैं सिर्फ प्लांट का बनाऊंगा। डेथ के अंदर यही मजेदार है कि भैया अगर सबका कैपिटल बनाने बोला ना तो बना लो, नहीं तो ये लोग जनरली डिसीज Partner का स्टोरी पूछता है। तो डिसीज Partner को कितना मिलेगा इसके लिए सारे Partner का अकाउंट बनाने का जरूरत नहीं है, सिर्फ जो डिसीज Partner है उसका कैपिटल बनाओ। तो मैं टाइम क्यों वेस्ट करूंगा एग्जाम में, बताना, मेरे को कोई गोल्ड मेडल तो मिलने वाला नहीं है, कोई एक्स्ट्रा मार्क्स भी नहीं मिलेगा ज्यादा बना के दिखाएंगे तो। तो जितना जरूरत है उतना। तो मैं एक वर्किंग नोट फोर में चला गया, इसका नाम है प्लांट, तो मैं प्लांट्स कैपिटल बना ले रहा हूं।
प्लांट्स कैपिटल बना ले रहा हूं सर, प्लांट्स कैपिटल बना ले रहा हूं सर, मैं प्लांट्स कैपिटल बनाऊंगा ना सर, ज्यादा बनाने का जरूरत ही नहीं भैया, जितना रिक्वायर्ड उतना। मैं बाकी Partner का स्टाइल मारने के लिए बना भी दूं, किंतु आपको कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलने वाला है सर, तो इसीलिए क्यों टाइम वेस्ट करेंगे एग्जाम में। सुनो ना, पहले यहां से कैपिटल उठा लेते हैं। प्लांट का था पंद्रह हजार रुपए, तो प्लांट कैपिटल में opening balance by balance brought down पंद्रह हजार। सिर्फ ध्यान रखना मुझे प्लांट को पोस्ट करना और कुछ नहीं ध्यान देना है, मुझको ज्यादा ज्यादा मतलब नहीं, मुझे सिर्फ प्लांट से मतलब है। सुनना, मैं ऊपर जर्नल एंट्री में देखने गया, पहला वाला यहां पर इधर देखो, general reserve to plants capital fifteen hundred है प्लांट में, तो प्लांट कैपिटल में बाई जनरल रिजर्व, हाँ समझ गए, बाई जनरल रिजर्व सिर्फ प्लांट का पोस्टिंग करेंगे, that is how much, fifteen hundred. बोलो यहां तक ठीक है sir? Sir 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 plant तो हो गया, फिर आगे बताएंगे सर। इधर देखो नेक्स्ट क्या है, seed flower debit to plant eleven two fifty, हाँ by seed flower capital, by seed flowers capital, by seed and flowers capital, ये गुडविल का था इलेवन थाउजेंड टू फिफ्टी। बोलो यहां तक कोई दिक्कत है? सिर्फ सिर्फ प्लांट पे ध्यान देना है। अच्छा ये हो गया तुम्हारा इसका। अच्छा नेक्स्ट वाला एंट्री देखो, PL suspense to plants capital fifteen hundred, तो प्लांट्स कैपिटल में क्या पोस्टिंग होगा? बाय पीएल सस्पेंस। तो मैं यहां पर आके लिख देता हूं by profit and loss suspense, broken period profit fifteen hundred दे दिया, वही है ना ब्रोकन पीरियड प्रॉफिट। अच्छा मेरे को आगे चले, मैं आगे चला सर, मैं आगे चला। इसके बाद देखो इसके अंदर तो कोई पार्टनर्स कैपिटल है ही नहीं। अच्छा नेक्स्ट है plants capital to revaluation fifteen hundred, plants capital to revaluation, plants capital account debit to revaluation, ये लॉस था, लॉस बहक मत जाना, फिफ्टीन हंड्रेड। और कुछ था? सारा हो गया। अब प्लांट तो चला गया, तो प्लांट का जो भी बैलेंस है वो उसके किसके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाना चाहिए? एग्जीक्यूटर। तो एंट्री बनना चाहिए plants capital account debit to plants executor, plants capital account debit to plants executor, balancing figure, plants capital account debit to plants executor में डाल दो balancing figure, fifteen thousand, fifteen hundred, eleven two fifty, fifteen hundred minus fifteen hundred, is it twenty seven seven fifty? Check करो तो twenty seven seven fifty, twenty seven seven fifty.
तो आप एक चीज समझो, plants capital to plants executor, ये एंट्री दिखाना पड़ेगा मुझे। पहले तो एग्जीक्यूटर में डालना है ना, ट्वेंटी सेवन सेवन फिफ्टी। तो मैं आऊँगा और यहाँ आके लिख दिया आपके लिए, एक एंट्री कर रहा हूँ, plants capital account debit to plants executor twenty seven seven fifty. अब इसमें से सेवन थाउजेंड, इधर देखो मैं दिखाता हूँ, इसमें से सेवन सेवन फाइव जीरो तो अभी पे करने बोला है इमीडिएटली, और बैलेंस जो है वो लोन बना देना है। तो मैं एक लास्ट एंट्री मार के खत्म करता हूँ काम। मैं प्लांट के एग्जीक्यूटर को पे करने गया तो प्लांट्स एग्जीक्यूटर अकाउंट डेबिट, हड़बड़ाना मत, ट्वेंटी सेवन सेवन फिफ्टी पे कर रहा हूँ तो टू कैश या टू बैंक जो इच्छा लिख सकते हो, सेवन थाउजेंड सेवन फिफ्टी, और बाकी ये लोन बनाना है तो टू प्लांट्स एग्जीक्यूटर्स लोन, बाकी बैलेंसिंग फिगर लोन चला जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। नहीं समझा बात? लोन अकाउंट बोल के बना दिया, वो लोग बोला लोन तो लोन। सर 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 एक डाउट है, क्या सर लोन पे तो नाइन परसेंट इंटरेस्ट बोला, आप जुड़े नहीं? अरे इंटरेस्ट अभी थोड़ी ना देंगे, जब लोन रिपेमेंट होगा तब। आपको तो लोन अकाउंट बनाना सिखाया ना, वैसे ही सेम तरीका से बनेगा यहाँ भी लोन अकाउंट, अगर लोन रिपेमेंट कभी दे ही दिया। वही interest due by interest to bank, by interest to bank, ऐसे वैसे। बोला समझ आया? और तो कुछ बनाने नहीं बोला था, देखो सम खत्म हो गया। मेरे को लगता नहीं है कि यहाँ कोई ज्यादा डिफिकल्टी आपको लगना चाहिए, है क्या डिफिकल्टी लग रहा है क्या? चलिए सर एक नया सम करते हैं, बहुत बढ़िया सम करते हैं जिसको देख के आपका दिल बाग बाग हो जाएगा, ठीक है ना? कहाँ बाग बाग होगा सर? तो आइए, ये डेथ में ये है सम नंबर टू, छोटा सा प्यारा सा सम है, यहाँ चालू हो रहा है और ये यहाँ खत्म हो रहा है। छोटा सा ही है, ज्यादा बड़ा तो है नहीं, पर मैं आपको बताऊँ सर ये एकदम यूनिक टाइप का सम है, very typical and very critical type का सम। अगर आप इस तरह का सम प्रैक्टिस करके नहीं गए तो मैं बोल सकता हूँ आपका प्रॉब्लम हो सकता है सर एग्जाम में, क्योंकि ये इंस्टीट्यूट, ये सब जो सम अभी करने वाले हैं सर, ये बहुत बहुत इंस्टीट्यूट के ना दिल के करीब वाला सम है। ऐसा वाला होता है ना, वो आजकल ऐसे वाला होता है ना, ऐसे वाला, हाँ हाँ, वो कोरियन लव वाला, हाँ समझ रहा है ना, हाँ ये वो वाला समय इंस्टीट्यूट वाला, ठीक है ना। तो तुम लोग समझ ही गया होगा कैसा समय।
ठीक समझ गया। हम, हम पहली बार ऐसे देखे ना, सब ऐसे कर रहे हैं, बोले चुटकी क्यों बजा रहा है भाई, ये क्या बोलना चाह रहा है। फिर हम ऐसे देख रहे हैं क्रॉस है, तो ये तो क्रॉस है मतलब मना कर रहा है। फिर बाद में हमको समझाया गया ये नहीं है, बोला ये कोरियन लव है, बोला कोरिया में ऐसे बोला जाता है, कोई बीटीएस बोल के कोई बैंड वैंड है शायद, उन लोग का बनाया हुआ ये है। हम बोला गजब है भाई, चलो ठीक है। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ सर, देखो ये जो सम है ना, इसको करने से पहले मेरा रिक्वेस्ट है कम से कम आप इसे तीन बार रीड करो सर। कितना बार बोला मैंने? ज्यादा नहीं, बस तीन बार रीड करने बोला, उसके पहले नहीं मत करना सर, नहीं तो आप ही का एक्सीडेंट हो जाएगा, आपको दिक्कत होगा। तो जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है सर, मुझे यहाँ पॉज कर लो, नहीं तो आपको टाइम नहीं मिलेगा बच्चे, क्योंकि मैं तो यहाँ से करना चालू कर रहा हूँ। आप पॉज करो, तीन बार रीडिंग करो, फिर ही सुनना सर, तो आपके दिमाग में अच्छे से जाएगा। नहीं तो आप डिस्कशन सुनोगे तो आपके दिमाग में ठीक से जाएगा नहीं, फिर आप वो आंसर देख के समझने की कोशिश करोगे, जो कि गलत तरीका है सर। समझ में आया? तो चलो तीन बार रीडिंग करो इस सम को, बहुत बढ़िया समय सर, बहुत बढ़िया समय सर। बच्चे लोग तीन बार रीडिंग करना है, उसके पहले नहीं देखना आगे, तीन बार रीडिंग करो कम से कम, नहीं तो नहीं चलेगा। पॉज करो, रीड करो, उसके बाद ही आगे देखो। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग कम से कम तीन बार पढ़ लिए हैं सम, और अब मैं डिस्कशन चालू करता हूं। देखो इस उम्मीद से आप रीड कर लिए हैं, मैं चलता हूं देखने के लिए क्या मांगा है इस सम में। बोलता है you are required to prepare, हमको प्रिपेयर करना है, क्या बनाना है? एन अकाउंट, बोले एक ठो अकाउंट बनाओ, कौन सा? Showing the amount due to A's legal representative as on 31st December 11। बोले ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव को कितना रुपया देना है, इसके लिए एक अकाउंट बनाओ। मतलब सुनो ना, इसका मतलब समझ में आ रहा है मुझे पढ़ के कि ए का डेथ हो गया होगा, तो ए के डेथ के बाद ए के रिप्रेजेंटेटिव मतलब एग्जीक्यूटर को कितना देना है, तो इसके लिए क्या कौन सा अकाउंट बनना चाहिए? ए का कैपिटल अकाउंट। मतलब कैपिटल अकाउंट में सारा एडजस्टमेंट करके इकट्ठा कर लो पैसा, फिर लास्ट में कहां ट्रांसफर करते हैं? एग्जीक्यूटर में। याद है deceased partners capital to deceased partner executor करते थे। तो इसका मतलब ये लोग चाहता है कि हम कैपिटल अकाउंट बनाए, किसका? ए का। भैया और भी पार्टनर्स हैं, हमको क्या मतलब है, हम बाकी का बनाएंगे नहीं। हम पहले भी आपको ये चीज समझा रहे थे कि बाकी का जरूरत नहीं है सर। तो देखो ना सर, मैं यहां बनाना चालू कर रहा हूं तुम्हारे लिए। सम नंबर कौन सा है? टू। तो मैं लिखा ये सम नंबर टू है, और मैं यहां पर आपके लिए बना रहा हूं छोटा सा प्यारा सा अकाउंट जिसका नाम है एस कैपिटल। इसमें सारा एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट कर लेंगे और लास्ट में जो बैलेंस बचेगा ना वो एग्जीक्यूटर में डाल के खत्म कर देंगे।
इससे बड़ा कोई अकाउंट का जरूरत है ही नहीं सर। आपको जबरदस्ती बनाना बना लो, बस इतना है सही अपना समय, इतना सा जगह में खत्म हो जाएगा सर सम आपका मेन सम। तो इतना फिर हिस्ट्री ज्योग्राफी क्यों लिखा है? पढ़ते हैं, इसमें शर्माने का क्या बात है, नहीं पढ़ते हैं। इतना अकाउंट रेडी आपसे सबसे, कोई डिफिकल्ट बात नहीं किया अभी तक मैंने, सर अपने सब पढ़ ही गए। हाँ तो मैं पढ़ने जा रहा हूं और मेरे साथ साथ लिखते रहना, जैसे जैसे मैं लिखूंगा ना बच्चे, तुम वैसे वैसे ना लिखते जाना, तभी ठीक रहेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा सर। आप पहले अकाउंट बना लो सर, मुझे दिक्कत नहीं, आप पहले अकाउंट बना लो। कुछ बच्चे अभी स्केल पेंसिल ढूंढ ही रहे हैं, मतलब बाबा रे बाबा, इनका स्केल पेंसिल ढूंढना हो जाए तो फिर आगे चलते हैं, कोई दिक्कत का बात नहीं है। हो गया? अच्छा देखो क्या बोल रहा है, मैं पढ़ना चालू करता हूं। The partnership agreement of a firm consist of three partners A B C. तो इनके कितने Partner है? तीन Partner है, ए बी और C. Who share profits in the proportion half one fourth one fourth. तो ratio half one fourth one fourth दिया है, मतलब जिनको थोड़ा मैथ्स आता है two is to one is to one है रेशियो, ऐसे छोड़ दो ना, half one fourth one fourth क्या जाता है अपने को। And whose fixed capital are ten six four respectively. इनका कौन सा कैपिटल बोल रहा है? फिक्स्ड का। अच्छा फिक्स्ड कैपिटल मेथड है, मतलब इनके यहाँ करंट अकाउंट भी मेंटेन होता होगा। अरे बोलो ना, हाँ हाँ, किंतु सुनो ना, मजा का बात है, ठीक है, कैपिटल पता चल गया मेरे को, तो ए का बनाना है, ए का कैपिटल कितना था पहले से, तो फिक्स्ड कैपिटल फिक्स्ड है तो ये तो फिक्स्ड ही रहेगा, ये तो चेंज नहीं होता है। हमको नहीं पता कब मरा है, देख तुम लोग पढ़ लिया, तुम लोगों को सब पता है कौन सा साल में मरा है, कितना तारीख को मरा है, किंतु ईयर के स्टार्टिंग में मेरा बात समझो, मेरे को तारीख नहीं पता, मैं बाद में बैठा दूंगा। मैं बोल रहा हूं by balance brought down, opening balance capital का तो दस हजार है, ये मुझे डेटा मिल गया। तो जो डेटा तुमको पता है मेरे को मिल जाता, मैं तो बैठाने लग जाता हूं, मैं इंतजार इंतजार नहीं कर पाता सर, हमसे ना होता है सर इंतजार। बोलो आपको स-, समझ में आया यहां तक? कोई खास दिक्कत, डाउट, तकलीफ? कोई दिक्कत नहीं है? मैं आगे बढ़ जाऊं। आगे क्या बोल रहा है इस पे भी देखा जाए। प्रोवाइड्स एज फॉलोज। अच्छा क्या प्रोवाइड हुआ है भाई, देखते हैं।
दैट, हाँ हाँ, partners be allowed interest, partner को मिलेगा इंटरेस्ट, कौन सा interest? At 10% per annum, 10% के हिसाब से ऑन देयर फिक्स्ड कैपिटल। अच्छा, Partner लोगों को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा। तो मेरा नॉलेज तो ये बोलता है कि भले ही Partner मरा हो, उसको भी तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना चाहिए। लॉजिकली कब तक मिलना चाहिए? जब तक वो जिंदा था। तो मेरे को लगता है कि ये लोग बोल रहे हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना पड़ेगा, तो मैं लिख दिया बाय इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। सब में कुछ नहीं बोलेगा ना, तो मैं इनको दे दूँगा जब तक वो जिंदा है तब तक। नहीं समझा? जिस साल मरा, अगर उस साल 3 महीना जिंदा था, 3 महीना का इंटरेस्ट, 6 महीना जिंदा था, 6 महीना का इंटरेस्ट, 9 महीना जिंदा था, 9 महीना का इंटरेस्ट, साल भर जिंदा था, साल भर का इंटरेस्ट। लॉजिकल तो वही है, ठीक है। मैं बैठा ले रहा हूं, क्यों पता है? क्योंकि जिससे याद रहेगा कि ये सब आइटम है, नहीं तो इतना बड़ा सम में ना खो जाओगे कि कौन सा आइटम कहीं छूट नहीं जाए, ठीक है। But no interest to be allowed on undrawn profit और चार्ज ऑन ड्राइंग। अरे वही इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स नहीं है तो नहीं है तो छोड़ दो, <laughs> हमको क्या करना है, अच्छा बात नहीं है। फिर बोलता है <clears throat> क्या गजब लाइन है देखो, that upon the death of a partner, अगर कोई Partner खत्म हो जाए, मर जाए, the goodwill of the firm be valued. हम लोग उस दिन गुडविल वैल्यू करेंगे। हाँ, गुडविल एडजस्टमेंट तो करवाएगा, बिना छोड़ेगा थोड़ी ना। एट 2 इयर्स परचेज, अच्छा नंबर ऑफ इयर्स परचेज कितना बोला है? Two, two, two of average net profit. अच्छा एवरेज प्रॉफिट लेना है, इंटू क्या करना है? 2। तो एवरेज प्रॉफिट के ब्रैकेट में क्या लिखा दिखा है? After charging interest on capital. देखो अड़ंगा लगा दिया, नहीं समझा। हम लोग को जो गुडविल वाला वैल्यूएशन किए थे ना एक तो सम नंबर, अ, 6 में, उस टाइप का ही है। मतलब क्या बोलना चाह रहा है ये लोग, बोलना चाह रहा है कि आप अपना एवरेज प्रॉफिट ले लो। हम बोला इससे इंटू 2 कर दें, बोले ना ना ना, बोला यहाँ से पहले इंटरेस्ट ऑन कैपिटल माइनस करो। हम बोले हम तो ऐसा कभी सीखे नहीं थे। बोले तेल लेने जाओ, हम बोल रहे ना करो, सीधा बात है, क्वेश्चन पेपर जो बोलता मानना पड़ेगा। बोलते ये वाला जो फिगर आएगा ना, ये तुम्हारा एडजस्टेड प्रॉफिट है, इसके साथ तुम इंटू 2 करके तुम्हारा गुडविल निकाल लेना। बात समझ में आ रहा है ना? किंतु एवरेज प्रॉफिट कौन सा लेना है? For the 3 years to 31 December preceding the death of partner. बोला Partner जब भी मरेगा ना, उसके पहले वाला 31 दिसंबर से पिछला 3 साल लेना। अरे लास्ट 3 इयर्स, नहीं समझा? दिसंबर में शायद ईयर एंड होता होगा इनका, मुझे नहीं पता अभी तक ये लोग बोला नहीं है, पर मुझे देख के लग रहा है ईयर एंड होता होगा। तो जब भी बीच में मरेगा तो up to the date of death नहीं बोला इस बार, हाँ, जिस साल मरा है उसके पहले वाला दिसंबर से, मतलब उसके पिछले वाला तीन साल का एवरेज प्रॉफिट लेना है। नहीं समझा बात? मतलब नॉर्मल गुडविल का बात बोल रहा है, नॉर्मल तीन साल का एवरेज लेंगे, अपना काम खत्म हो जाएगा। बस ध्यान रखने का बात यह हो गया इस बार कि तुम जो भी एवरेज प्रॉफिट निकालेगा उसमें से क्या माइनस कर देना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। किसका? सारे Partner का, सारे Partner का। हम्म, तो गुडविल पूरे फर्म का निकलेगा तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी पूरे फर्म का ना लोगे। नहीं समझ में आया? आ रहा है ना समझ में? ठीक है, आगे क्या बोल रहा है जरा सा पढ़ लो। अच्छा सुनना, ये गुडविल आया ना, मतलब मेरे दिमाग में एक चीज चल रहा है, मतलब जो Partner जा रहा है गुडविल भी लेके जाएगा, गेनिंग Partner टू सैक्रिफाइसिंग करके अपना शेयर ऑफ गुडविल लेके जाएगा। याद करो डेथ का जो मैं पहले आपको जो एक्सप्लेनेशन दिया था उसमें लिस्ट बनाया था ना, क्या क्या लेगा, तो गुडविल लेके जाएगा। तो सुनना, एक, एक बात समझ, ऐसे आप चाहो तो वो पूरा एंट्री भी मार सकते हो, gaining partner to sacrificing partner, but death के वक्त, डेथ के वक्त जब करते हैं ना, हमको तो पता है ना डिसीज Partner अपना शेयर ऑफ गुडविल लेके जाएगा। आप चाहो तो ज्यादा एंट्री नहीं लिख के आप ऐसे भी लिख सकते हो, बाय शेयर ऑफ गुडविल, ये भी अलाउड है। नहीं समझा? मतलब वो अकाउंट ए बी सी डी नहीं लिख के, मतलब एंट्री जो बनना चाहिए, समझ रहा है मेरा बात मैं क्या बोल रहा हूँ? गेनिंग Partner टू सैक्रिफाइसिंग होगा, यही सैक्रिफाइसिंग है तो बाई गेनिंग Partner नहीं लिख के आप बाई शेयर ऑफ गुडविल दे दो, क्योंकि उसको तो उसका शेयर मिल जाएगा, गुडविल निकालो उसका शेयर दे दो, काम खत्म। समझ रहा है? शॉर्टकट, मतलब उतना एंट्रीज नहीं दिखा के आप नाम लिख लिख के भी आगे निकल सकते हो इस टाइप के सामने। ठीक है सर, आगे गुडविल मिलेगा। फिर क्या बोल रहा है? That an insurance policy of rupees 10,000 each to be taken in individual name of each partner. हाँ, कौन सा पॉलिसी? Joint life, separate life, दस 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 का तीन ठो पॉलिसी लिया हुआ, सेपरेट Life Policy है। और बोलता है the premium is to be charge against the profit of the firm. Method one follow करता है, समझ रहे हैं ना, प्रीमियम मेथड है। उतना क्या दिमाग लगाना है, सुनो ना, जैसे ही अपने को सेपरेट Life Policy मिला तो हमको समझ में आ गया कि भैया इसको शेयर ऑफ पॉलिसी भी देना पड़ेगा। नहीं समझा? बाय शेयर इन पॉलिसी भी लेके जाएगा ये। मैं आपको यही समझा रहा हूँ, बस नाम लिख दो क्या क्या देना है उसको, क्रेडिट करते जाओ, जो देना है उसको क्रेडिट कर दो, जो लेना है क्या कर दो, डेबिट कर दो। इतना तो आज के दिन में अकाउंट सीख ही गया तुम लोग, समझ में? इसको पॉलिसी का पैसा मिलेगा, हम ये बोलना चाह रहे हैं इसको पॉलिसी का भी पैसा मिलेगा। तो एक तो कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस मिलेगा, एक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिल रहा है, एक गुडविल का शेयर मिलेगा, एक पॉलिसी का शेयर मिलेगा। किंतु सुनो ना, ये एक डेथ का केस है ना, डेथ के केस में याद है ना, रिमेनिंग Partner का सरेंडर वैल्यू किंतु डिसीज Partner का पॉलिसी वैल्यू लेते थे, उसमें से एक का जो शेयर है हाफ वो दे देंगे उसको, ठीक है, वो चर्चा हो जाएगा, पर इतना समझ में आ रहा है पॉलिसी का पैसा लेके चलो, ठीक है।
Upon the death of partner, बोले जब Partner मरेगा, he is to be credited with, उसको दिया जाए, क्रेडिट मतलब उसको हम लोग देंगे क्या, ही शेयर ऑफ प्रॉफिट। अच्छा हाँ, जितना दिन जिंदा रहेगा उसको शेयर ऑफ प्रॉफिट मिलता है ना, ब्रोकन पीरियड वाला, उसका एंट्री याद है, profit and loss suspense to partners capital. तो बाई पार्टनर्स कैपिटल में क्या लिख सकते हैं, by profit and loss suspense. अगर इतना लिखने का मन नहीं है, मैं वही समझा रहा था, अगर ये लिखने का मन नहीं है तो बाई शेयर इन प्रॉफिट भी लिख सकते हो। मैं क्या बोल रहा हूं समझ में आ रहा है? जब ये एक ही अकाउंट बनाना है आपको, अगर ज्यादा एंट्रीज में नहीं फंसना है तो बाई शेयर इन प्रॉफिट लिख के निकल सकते हो, पूरा मार्क्स मिलेगा, कोई नहीं कटने वाला। भरोसा नहीं है तो इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल देख लेना, मेरे ऊपर क्यों भरोसा करना भाई, इंस्टीट्यूट बोला इंस्टीट्यूट से पूछो, इंस्टीट्यूट का जितना सजेस्टेड आंसर आता है वो सब छानो तो समझ में आ जाएगा मैं जो बोलना चाह रहा हूं। चलो आगे और क्या बोल रहा है। अच्छा उसके अलावा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी देना है उसको, तो मैं तो मैं तो लिख के रखा ही हूं भाई, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है उसको, ये तो हम पहले ही समझ गए थे। किंतु कांड देखो क्या किया है, किंतु उसके बाद जो बोला है ना भाई साहब, किंतु क्या लिखा है देखो, calculated up to thirty first December following his death. सर्वनाश ऐसे बोलते हैं ना हम लोग। क्या बोल रहे हैं तुम समझा? बोले ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे या ये जो शेयर ऑफ प्रॉफिट दे रहे हैं ना आप, ये, ये, ये सब जो चीज दे रहे हैं, बोल रहा है जिस दिन मरा है उस दिन तक का नहीं, मरने के बाद वाले थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक देना है। इधर इधर देख, इधर देख, इधर देख, इधर देख, मान लीजिए गिवन ईयर है तो ईयर चालू हो रहा है फर्स्ट जनवरी, ए स्क्रीन पे देखने बोल रहा हूं मैं, मैं स्क्रीन पे देखने बोल रहा हूं सर, स्क्रीन पे, और ये ईयर का एंड है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, बात समझना। अब मान लो यहां पर आके वो Partner लुढ़क गया यहां पर, तो लॉजिकली तो अपने को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कब तक देना चाहिए, जिस दिन तक जिंदा था, मतलब यहां से यहां तक देना चाहिए। शेयर ऑफ प्रॉफिट कब से कब देना चाहिए, ब्रोकन पीरियड यहां से यहां तक का देना चाहिए। सम बोलता है ना, फॉलोइंग थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक देना है, मतलब मरने के बाद वाला दिसंबर तक, मतलब यहां मरा है तो यहां तक नहीं रुकेगा, यहां से लेके यहां तक, हिंदी बात, पूरा साल का प्रॉफिट लेगा, पूरा साल का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लेगा। भैया आप तो बोले थे डेथ ऑफ डेथ तक देना चाहिए, मैंने एक और बात बोला था, नॉलेज कितनी भी हो, क्वेश्चन पेपर भगवान होता है। नेवर क्वेश्चन द क्वेश्चन, याद है ये सब लाइन मैंने मैंने कितना बोला है, never question the question. Question जो बोल रहा कर दो, बोल रहा दे दो दिसंबर तक, तो तुम कौन होता है चूचा करने वाला? उनका पार्टनरशिप डीड में लिखा होगा, तुम दो Partner के बीच में क्यों आना चाहता है? मियाँ बीबी राजी तो क्या करेगा काजी, समझ रहा है मेरा बात? हाँ, आगे आगे क्या बोल रहा है देखो, समझ में आया ना मेरा बात? तो अपने को याद रखना है कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक देना है। सुना सुना सुना, तो मेरा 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 एक और एक बात समझ में आ रहा है, इसका मतलब ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक देना है, मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर को एंट्री हो पाएगा। ये शेयर ऑफ प्रॉफिट जो है ये भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही दिया जा रहा है। ईयर मैं नहीं लिख रहा हूं, मुझे अभी तक ईयर नहीं पता। मेरे को जैसे जैसे डेटा मिलता है ना, मैं वैसे वैसे पुट करता हूं। मैं तो फिल इन द ब्लैंक्स खेलता हूं सर। आप लोग के जो क्वेश्चंस आते हैं ना इस लेवल में, वो फिल इन द ब्लैंक्स ही होता है एक्चुअली में, समझ में आया? अब आगे आगे बोल रहा है that the share of partnership policy, partnership policy का शेयर एंड गुडविल be credited. हाँ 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 मैं समझ गया, गुडविल और शेयर ऑफ पॉलिसी को बोलता है क्रेडिट कर दो पार्टनर्स कैपिटल में। मैं तो कर रहा हूं, मैं तो दे रही हूं भाई, मैं कब मना कर रहा हूं? तो क्या बोल रहा है, आगे पढ़ो आगे पढ़ो। टू डिसीज Partner, हाँ हाँ मरने वाले को देना है, as on thirty first December following date. अच्छा ये भी कब देना है? जिस दिन मरा है उस दिन ही एंट्री पास करना है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही पास करना है। अच्छा मतलब बोल रहा है ये एंट्री भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर और ये एंट्री भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही करना। ईयर नहीं पता मुझे, मुझे नहीं पता कब मरा अभी तक। मैं तो बोला ना मैं फिल इन द ब्लैंक्स खेलता हूं सर, जैसे जैसे डेटा बोलता है वैसे वैसे पुट करते रहो, देखो कि सम बन जाएगा। समझ, बचपन में पजल नहीं खेला है कभी? वो ऐसे मिक्स करके दे देता था, बोलता बनाओ ये वाला फोटो देख के, तो वही वाला काम करना होता है मुझे। सर देखने के लिए सर आंसर तो नहीं दिया, फोटो देख के बनाए, मतलब तुम्हारा दिमाग के अंदर फोटो होना चाहिए नालायक, बात ही पकड़ लेता है लोग तो। अच्छा आगे फिर क्या बोलता है देखो, that the partnership books be closed annually on thirty first December. अच्छा ये लोग का ईयर का एंड है थर्टी फर्स्ट दिसंबर, हर साल बुक कब क्लोज करता है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो ईयर का स्टार्टिंग कब होता होगा? फर्स्ट जनवरी। मेरे को एक और चीज समझ में आया, मतलब ये जो ओपनिंग बैलेंस है ये फर्स्ट जनवरी का होगा। ईयर नहीं पता मुझे अभी किस ईयर का खेला चल रहा है, ये अभी तक नहीं पता, कब मरा है अभी तक पता नहीं चला। ठीक है सर, ठीक है सर, समझ में आ रहा थोड़ा थोड़ा। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं, आगे क्या बोल रहा है? ए डाई, बहुत दुख की बात है, ऑन थर्टीएथ सितंबर इलेवन। अच्छा अच्छा अच्छा, सुनो सुनो ना, ये लो मुझे पता चल गया इलेवन। एक कब मरा है देखो इधर समझो ध्यान से, थर्टीएथ सितंबर इलेवन को डेथ हुआ है। अब मेरे चर्चा को ध्यान से सुनना, जनवरी से सितंबर कितना महीना होता है? नौ महीना।
हिसाब से तो ए जिंदा था नौ महीना, किंतु क्वेश्चन बोला है उसको शेयर ऑफ प्रॉफिट नौ महीना का मत देना, दिसंबर तक पूरे बारह महीना का देना। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कुछ नहीं बोलता तो मैं नौ महीना का दे देता उसको, किंतु क्वेश्चन बोलता ना दिसंबर तक देना है, मतलब पूरा बारह महीना का देना। अब ये डेट पता चलते ही मुझे समझ में आ गया, यानी ओपनिंग बैलेंस वन वन इलेवन का है और ये बाकी सारा जो एंट्री कर रहे हो ये थर्टी वन ट्वेल्व इलेवन को कर रहे हो आप। अभी तक जो मुझे समझ में मैंने तो लिख दिया सर, आपका पता नहीं, मेरे को जो दिखाई दे रहा है मैं लिख दिया। किंतु मजा का बात देख, सिर्फ अपने लोग क्या क्या आ रहा है आइटम्स वही लिख पाए, अभी तक फिगर उगर कुछ नहीं पता है, अभी तक कुछ नहीं बोला, आधा से ज्यादा सम पढ़ लिया है। तुम सोच के देखो, सम बनाने का कला देखो सर, कैसे बहकाता है बच्चों को। पर जब सॉल्व कर रहा है तुमको लग रहा होगा, जैसे मैं जब पढ़ रहा हूँ कि ठीक ही बोल रहा था यार, हम लोग बेकार कंफ्यूज हो रहे थे, बात तो ठीक ही कर रहा है, कुछ ऐसा हुआ वाला बात तो बोला नहीं है। चलो आगे <clears throat> बोल रहा है A died on thirtieth September eleven, the amount standing to the credit of his current account. अच्छा मतलब ए का करंट अकाउंट में ही बैलेंस, अच्छा हाँ फिक्स्ड कैपिटल मेथड है ना, तो करंट अकाउंट में होगा। ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर टेन, मतलब पिछले साल का क्लोजिंग, इस साल का ओपनिंग, वो क्या बोला है फोर फिफ्टी। अच्छा ये कौन सा बैलेंस है? अच्छा अच्छा, मतलब ये लोग बताना चाह रहा है, मैं रफ में बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, फेयर वर्क नहीं है रफ में, मतलब अगर एस करंट अकाउंट तुम बना रहा है, बनाना मत लेना, हाँ, ये डेबिट साइड और एक क्रेडिट साइड, तो ये वन वन को ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ था, बाई बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितने का बैलेंस है फोर फिफ्टी, ये बोल रहा है, हाँ कि ना। वैसे हमको पता है भैया, अभी सुना ए तो जा रहा है ना, नहीं सुना, जा रहा मतलब भगवान के पास गया तो उसका पैसा तो उसको देना है, तो करंट अकाउंट में जो भी बैलेंस बचेगा वो भी कहाँ डाल देना है, कैपिटल में क्लोज कर दो, क्योंकि सब लेके जाएगा। किंतु मैं आगे पढ़ता हूँ, थोड़ा सा एक तो बात बोला है, and from the death, from the date to the date of death. अच्छा फ्रॉम the date मतलब ईयर के स्टार्टिंग से लेके मरने के दिन तक। अच्छा अच्छा फर्स्ट जनवरी से थर्टीएथ सितंबर इलेवन तक, समझ रहे हैं, हाँ नौ महीना में। He has withdrawn three thousand on business. ओहो ड्राइंग्स दिया सर, ड्राइंग्स। सुनो ना, मैं एक बात बोलूं, सुनना, इधर देखना, सुनता ही नहीं है तुम लोग, इधर सुनो। अरे बोलिए ना भैया, तब से सुनो सुनो बोल रहे हैं। तुम लोग तो पढ़ा लिखा बच्चा है, तो तुम लोग को थोड़ा सा नॉलेज तो है ही इस बात का कि भैया जब करंट अकाउंट मेंटेन होता है ना, तो ड्राइंग्स अकाउंट करंट अकाउंट में क्लोज होता है। याद करो पीएल एप्रो वाले टाइम, तो वहाँ पर याद करो जब हमने लोग फिक्स कैपिटल मेथड सीखे थे, तो हम लोग बोले थे फिक्स कैपिटल में इंट्रोडक्शन ऑफ कैपिटल और विड्रॉल ऑफ कैपिटल आता है, बाकी सारा चीज का एंट्री कहाँ से होता है, करंट से होता है। तो ये जो ड्राइंग्स है बच्चे, याद करो मैंने लिखवाया था उस लिस्ट में, ड्राइंग्स कहाँ क्लोज होता है, करंट में। तो ड्राइंग्स तीन हजार है, ड्राइंग्स क्लोज करोगे तो ऐसे क्लोज होना चाहिए ना, एज ड्राइंग्स करके तीन हजार क्लोज हो जाना चाहिए। विजुअलाइज करते रहो, बोलो वहाँ की ना।
अब मैं बोल रहा हूं, अब ए के करंट में जो भी बैलेंस है अब रख के फायदा तो है नहीं। अब ए का, ए का तो डब्बा बंद कर रहे हैं ना, तो सारा पैसा एक जगह लेके जाओ जिससे पता चल जाए टोटल कितना देना है, और वो एक जगह क्या है, करंट, अ, से कैपिटल में जाना है। तो मैं इसको एज कैपिटल में भेज दे रहा हूं, बैलेंस इधर ही आ रहा है, अगर मैं बैलेंस करूं तो इधर ही आ रहा है। कैलकुलेटर निकाल, 3000 माइनस 450 कर, ये आ रहा है 25,550, मैंने 2550, तो ये कैपिटल में जा रहा है। तो एंट्री क्या बन रहा है, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, A's capital to A's current. तो अगर ये ए कैपिटल है, ध्यान से देखना, A's capital to A's current आना चाहिए। तो मैं यहां पर आके पोस्टिंग कर रहा हूं टू एस करंट अकाउंट, और मैं ब्रैकेट खोल के दिखा दिया, 450 क्रेडिट बैलेंस था, 3000 ड्राइंग्स क्लोज किया, तो नेट में 2550 क्लोज कर दिए। चेक करके बोलो क्या आपके मन में ये बात बैठा मैं जो बोलना चाह रहा हूं क्या? हाँ ठीक ही है ना, 450 क्रेडिट था और 3000 डेबिट हो गया ना, नेगेटिव बैलेंस हो गया ना। मैं वही समझाने के लिए लिखा हूं। नहीं भैया हम तो 3000 माइनस 450 लिखे, लिखो भाई, हाँ स्वर्ण पदक मिलेगा आपको, आप लिखो ना। हो गया, समझ में आ गया मैं क्या किया आपको ये बात समझ में? अच्छा आगे, An unrecorded liability of 2000 was discovered on 30th September 11. अच्छा, it was decided to record it and to be immediately paid off. अच्छा, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी था, उसको अभी पे कर रहा है तुम लोग, तो एंट्री क्या बनेगा? लायबिलिटी बुक्स में आ रहा है ना, तो लायबिलिटी बुक्स में आ रहा है तो एंट्री क्या होगा भैया? एंट्री बनेगा रिवैल्यूएशन टू लायबिलिटी। तो सोच को देखो, ये 2000 का प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? लायबिलिटी बढ़ गया कि कम गया तुम्हारा? बुक्स में रिकॉर्ड नहीं था, आज तुम रिकॉर्ड कर रहा है तो लायबिलिटी बढ़ गया, तो लायबिलिटी बढ़ गया तो क्या रिवैल्यूएशन लॉस हो गया।
टू टू
और तो कुछ रिवैल्यूएशन बोला नहीं है, तो रिवैल्यूएशन लॉस में ए को ए का शेयर दोगे ना। अच्छा, रिवैल्यूएशन लॉस होने से याद है एंट्री क्या होता है? पार्टनर्स कैपिटल टू रिवैल्यूएशन होता है। मेरा बात समझ में आ रहा है? मैं समझा पा रहा हूं ना आपको? और ये लॉस है, लॉस उसको पूरा 2000 दे देगा ना ना ना, किसके कैपिटल अकाउंट में बैठे हो? ए का, तो सिर्फ ए का ही शेयर यहां पर जाएगा। तो लॉस पूरा अगर 2000 हुआ है, उसमें ए का शेयर देखो यहां पर, इधर देखो, इधर देखो कितना था, हाफ, तो ए को इसका शेयर हाफ दे देंगे, यानी यहां पर कितना रिवैल्यूएशन लॉस ए लेके जा रहा है, 1000 रुपए का लॉस। देखो मैं धीरे धीरे एक एक पॉइंट पकड़ के कर रहा हूं सर, आपको समझ में आ जाना चाहिए सर।
हाँ बोलो ना, ठीक है ना। हम्म हम्म हम्म। अच्छा बाय the way ये तो हो गया, मैं आगे बढ़ता हूँ। ये हो गया ना सबका? हाँ। अब मेरे को आगे पढ़ने दो, आगे और क्या डेटा दिया है? The trading result, trading result समझ गया, प्रॉफिट लॉस का बात कर रहा है, of the firm, okay, before charging interest on capital, मतलब अभी तक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल माइनस नहीं किया है, हाँ तो ठीक है, हैज बीन एज फॉलोज। क्या बोल रहा है? 2008 का प्रॉफिट है, 2009 का प्रॉफिट है, 2010 का लॉस है और 11 में प्रॉफिट है। ये क्यों दिया? गुडविल वैल्यूएशन करने के लिए। अच्छा सुनना, वो Partner मरा कौन से साल में था? 11 में। तो हमको एवरेज प्रॉफिट लेना लास्ट थ्री इयर्स का, तो 11 का नहीं लेना, ना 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 11 का नहीं लेना। बात समझ रहे हैं मेरा बात? मैं यहाँ पर इसको कलर कर दूं, मैं बोल रहा हूं 11 का नहीं लेना, ना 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 ना, हमें 11 का नहीं लेना है। लास्ट तीन साल मतलब ये 2008, 9 और 10 ये लेना है सर मुझे गुडविल वैल्यूएशन करने के लिए। मैं पहले एवरेज प्रॉफिट निकालूंगा, फिर तुमको याद है क्या वो लोग बोला था उसमें से वो माइनस कर लेना। हाँ मैं दिखा देता हूं यहां पर, ये देखो, फिर बोला था इंटरेस्ट ऑन कैपिटल माइनस करना पड़ेगा, वो माइनस करेंगे तो जो एडजस्ट करके प्रॉफिट आएगा उसके साथ नंबर ऑफ इयर्स परचेज दो लगा देंगे तो गुडविल आ जाएगा, फिर शेयर दे देंगे आधा। छोड़ो छोड़ो, इतना क्या बात करना है, वर्किंग नोट चालू करते हैं। मेरा बात समझ में आ रहा है ना? मैं चालू कर दिया वर्किंग नोट नंबर वन, और इसमें सबसे पहले आपके लिए लिख दिया वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। कोई गलती वलती तो नहीं था ना? तुम लोग पढ़ा है समरे, बोलना। हाँ कुछ गलती वलती दिया तो बोल, उसको ठीक करवा देते हैं ना, कुछ नहीं है, छोड़ो। तो वैल्यूएशन ऑफ गुडविल करने गया तो मुझे सबसे पहले चाहिए क्या? एवरेज प्रॉफिट, तीन सालों का एवरेज चाहिए। यहां पर लिखा हुआ था 9640 पहला साल, प्लस दूसरा साल का प्रॉफिट है 6720, तीसरा साल में लॉस है ना 640 का, माइनस 640 होगा, और डिवाइडेड बाई कितना? 3। 9640 plus 6720 minus 640 divide by 3, ये कितना आ रहा है? 5240। 5240 समझ में आ रहा है? देख तो ठीक है क्या एवरेज प्रॉफिट। अब मैं फिर से पढ़ा देता हूं, देखो आप, आप गजनी हो, इधर आओ गजनी लोग, मैं फिर से पढ़ा देता हूं गुडविल वैल्यूएशन वाला लाइंस, मेरे को कोई दिक्कत नहीं, मैं फिर से पढ़ा देता हूं। देखो इधर देखते रहना। That upon the death of a partner the goodwill of the firm be valued at two years purchase लेना है ऑफ एवरेज नेट प्रॉफिट, किंतु एवरेज प्रॉफिट कौन सा लेना है? After charging interest on capital for three years to thirty first December preceding the death of partner. जिस साल मरा है उसके पहले वाला थर्टी फर्स्ट दिसंबर से तीन साल का एवरेज लेना है, ले लिया। और फिर after charging interest, after charging मतलब माइनस करने के बाद, तो यहाँ से क्या माइनस करना है? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। कौन से Partner का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल? सारे Partner का। बोला यहाँ डिसीज Partner का दीदी, तो उलझुल हबी जाबी बोलने हवे ना, ठीक है ना, कुछ नहीं बोले मतलब सारे Partner का। अच्छा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, कैपिटल पे दोगे तो सारे Partner का कैपिटल पता करना पड़ेगा। तो सारे Partner का कैपिटल इधर देखो टेन, सिक्स और फोर है, दिखाई दे रहा है। और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ले लो, कितना परसेंट देता है, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, टेन परसेंट। मैं क्या बोल रहा हूं, टेन थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड और फोर थाउजेंड, ये हो गया कैपिटल। इस पे इंटरेस्ट लगाना है टेन परसेंट, तो कितना आ रहा है, दो हजार आ रहा है। ओए दो हजार आया रे, सबका आ गया ना, देख लो। तो अब जो फिगर बच रहा है that is three to four zero. अब इसका नाम देने का किसी को अगर मची गया है तो हाँ, तो उसको क्या बोलेगा, एडजस्टेड एवरेज प्रॉफिट। अब एडजस्ट करने के बाद है तो एडजस्टेड ही बोलेंगे, और क्या बोल सकते हैं। और अगर किसी को गुडविल ही निकालना है तो गुडविल के लिए वाला आप एवरेज प्रॉफिट ले लो थ्री टू फोर जीरो, और नंबर ऑफ इयर्स परचेज कितना बोला था, टू इयर्स, तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आएगा, सिक्स फोर एट जीरो। क्या कुछ गड़बड़ बोल रहे हैं, समझ में आ रहा है ना? देख इतना डिफिकल्ट नहीं है जितना दिख रहा था। धीरे धीरे हौले हौले चलोगे तो ये सब सम समझ में आएगा। और मैं तो, मेरे को बोलोगे मैं दस मिनट में उड़ा के निकाल दूँगा, फिर उड़ भी जाएगा आपके साथ, फिर दोनों सन, सम भी उड़ेगा और आप भी उड़ोगे। वो रेड बुल का ऐड आता है ना, इट गिव्स यू विंग्स, वैसा वाला कंडीशन होगा फिर। बोलो उफ, तंग करके रख दिया इंसान। चलो आगे सुनो, किसका शेयर इन गुडविल निकालना है, कौन मरा था? तो A's share in goodwill. Sir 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 वो gaining partner to sacrificing partner या गुडविल एडजस्टमेंट टेबल नहीं बनाएँगे, बना के भी यही निकालना है, क्योंकि अल्टीमेटली तो ये अपना शेयर ही लेके जाएगा। याद करो पहले समझाया हुआ है, याद करो। हम्म, तो भैया ये six four eight zero into half, half समझ गए ना, इसका शेयर हाफ था ना, मतलब इस तरह का सम उल्टा ना आपके लिए <coughs> फायदेमंद होता है। देखो गुडविल एडजस्टमेंट टेबल पहली बार आपको छोड़ने का मौका मिल गया, गुडविल होते हुए भी। हाँ ये बड़ा सम देखे डरने का नहीं होता है, बड़ा सम है मतलब ही इजी रहेगा, बाकी सब कहानी रहेगी।
एक पेज में ही हो जाएगा सर।
अरे काम का चीज कितना होता है, पांच सात तो ही तो होता है, बाकी तो सब कहानी होता है, दादी माँ का कहानी, ग्रैंड माँ स्टोरीज। अच्छा three two four zero, three two four zero, मैं आ गया, मैं आ गया, मैं आ गया। शेयर ऑफ गुडविल थ्री टू फोर जीरो, ये कौन सा वर्किंग नोट था रे? वन। तो मैं यहां मेंशन कर दिया कि कृपया वर्किंग नोट वन चेक कर ले। हड़बड़ाने का नहीं है, मेरा तो आदत है मैं धीरे धीरे पढ़ लेता हूं, मेरा काम हो जाता है। हो गया तक मैं आगे पढ़ने के लिए रेडी हूं। देखो मैं आगे पढ़ने के लिए चलता हूं, आगे क्या बोला है, मजा आ जाएगा सर। आगे वाला लाइन एक ही लाइन बचा है लगता है, सब पढ़ लिए। Assuming that surrender value of the policy to be twenty percent of sum assured. Oh, surrender value दे रखा है क्योंकि ए का डेथ हुआ है ना, तो ए शेयर इन पॉलिसी लेके जाएगा और वो कितना लेके जाएगा, तो surrender value of remaining partner plus policy value of deceased partner. मतलब ए का पॉलिसी वैल्यू लेंगे और बी और सी का क्या लेंगे, सरेंडर वैल्यू, उसका टोटल करेंगे, उसमें ए का शेयर आधा पकड़ा देंगे। तो मैं एक तो वर्किंग कर ले रहा हूं क्योंकि ये सब तो डिटेल में चर्चा किया हुआ है अपना। तो वर्किंग नोट नंबर टू, और इसमें ऐसे लिख दिया आपके ना, ये क्या निकाल रहे हैं, शेयर इन पॉलिसी। फिर पूछे किसका वर्किंग कर रहा हूं, तो मैं बोल रहा हूं शेयर इन पॉलिसी। अच्छा, एज पॉलिसी वैल्यू लेंगे। सर आपको पॉलिसी वैल्यू कहां से मिलेगा, ये देखो नालायक, इधर देखो, मैं आपको दिखाता हूं, मैं कलरफुल बना देता हूं, ब्लू से लिखता हूं। That an insurance policy of ten thousand each to be taken in individual name of each partner. दिखाई दे रहा है? तो पॉलिसी वैल्यू कितना करके एक एक जन का टेन थाउजेंड, तो ए के लिए तो पॉलिसी वैल्यू लेना है, मतलब कितना लेंगे टेन थाउजेंड। किंतु बी और सी भी मर गया क्या? बस जिंदा आदमी को क्यों मार रहे हो? तो किंतु जो जिंदा है उसका कौन सा वैल्यू लेना है, सरेंडर वैल्यू लेना है। जो जिंदा है उसका कौन सा वैल्यू लेना है, सरेंडर वैल्यू। समझ रहे हैं मेरा बात? सुना, पॉलिसी वैल्यू तो टेन थाउजेंड था दोनों का, और सरेंडर वैल्यू बोला ट्वेंटी परसेंट है, तो इसका ट्वेंटी परसेंट कर लो। कितना अच्छा तरीके से बताया, बता, है ना? मतलब इसका भी टू थाउजेंड ले लो और इसका भी टू थाउजेंड ले लो। हाँ सर ले लिया, लेके क्या करना है, लेके क्या करना है, टोटल करना है। टोटल कितना आ रहा है, फोर्टीन थाउजेंड। ये फोर्टीन में से एज शेयर कितना है ये देखना है। A share in policy, A का शेयर आधा था ना, अरे बोलो ना, ए का शेयर आधा था ना, यानी जो पॉलिसी का फोर्टीन थाउजेंड है इसमें ए का शेयर कितना है, आधे आधे। अरे बोलो राधे राधे, आधे आधे।
Seven thousand, seven thousand, seven thousand. बोलो हुआ क्या हुआ रे? समझ आ रहा है? पक्का कॉन्फिडेंट? लॉक कर दिया जाए, लॉक कर दिया जाए, लॉक कर दिया जाए, लॉक कर दिया जाए। ठीक है, सेवन थाउजेंड, मैं सेवन थाउजेंड कर दे रहा हूं सर। मैं गया, मैं गया, मैं गया। वर्किंग नोट नंबर ये कितना था? टू। मैं पॉलिसी के बगल में लिखा वर्किंग नोट टू और मैं यहां लिख दिया सेवन थाउजेंड। समझ आया सर? सम तो फिनिश हो गया और कुछ पढ़ने का कुछ बचा ही नहीं है, किंतु अभी भी दो फिगर निकालना है। कौन कौन सा बचा है? पहला इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिखाई दे रहा है सर? दिखाई नहीं दे रहा है। अरे चश्मुल्ला इधर देखो सर, चश्मुल्ला आप है, हम नहीं। अच्छा हाँ ठीक है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है, देखो किसको देना है? ए को। तो ए का कैपिटल पे दोगे ना, तो ए का फिक्स्ड कैपिटल पे दे सकते हो। तो ए का फिक्स्ड कैपिटल कितना था याद है? ओपनिंग टेन थाउजेंड। अरे इधर उधर क्या देख रहे हो नालायक, इधर ही देखो इधर। ए का ओपनिंग कैपिटल कितना है? हाँ टेन थाउजेंड। इस पे कितना परसेंट बोला था याद है? टेन परसेंट। कितना महीना जिंदा था? नाइन मंथ्स। तो नाइन मंथ्स का इंटरेस्ट देना चाहिए, लेकिन देना मत। अगर समय बोला था thirty first December following his death, मरने के बाद दिसंबर तक देना, मतलब पूरा साल का। अगर सम कुछ नहीं बोलता तो मैं सच में नौ महीना देता, बट ये तो बोल रहा नहीं पूरा साल का देना पड़ेगा, तो मेरे पास कोई चारा नहीं है, मैं पूरा साल का इंटरेस्ट दूंगा इसको हजार रुपए। बोले यहां तक समझ में है? और, और सुनो ना, सुनो ना, सुनो ना, इसको शेयर ऑफ प्रॉफिट देना है ना। अरे बोला किस साल मरा है? ईयर बोलो, ईयर बोलो, किस साल मरा है? टू थाउजेंड इलेवन में। कितना दिन जिंदा था इलेवन में? नाइन मंथ्स। मन तो था कि नाइन मंथ्स का प्रॉफिट दे दे, किंतु इसमें क्या बोला था? नहीं, मरने के बाद दिसंबर तक, मतलब पूरे साल का प्रॉफिट देना है। तो सुनो ना, इलेवन का पूरा साल का प्रॉफिट ये लोग सब में दिया है। क्या बोल रहे हो सर? बोल क्या रहे हो? दिखाई नहीं दे रहा। लो मैं दिखाता हूं, रुको, ये काटा कुटी किया हुआ इसलिए नहीं दिख रहा है। इधर देखो, इलेवन का प्रॉफिट मैं गोल कर रहा हूं, कितना दिया है? थ्री सिक्स सेवन जीरो। तो भैया इसमें से इसका शेयर कितना है? आधा नहीं दिखाई दिया, थ्री सिक्स सेवन जीरो है ना, तो इसको देना पड़ेगा शेयर, ये तो प्रॉफिट है इस साल का। तो इसमें से कितना मिलेगा? थ्री सिक्स सेवन जीरो में से? गलत, थ्री सिक्स सेवन जीरो जो प्रॉफिट है ना, सुनो ना, पूरा साल का तो क्या हुआ है, देखो यहां क्या लिखा है, इसका मतलब ये पीएल अकाउंट का बैलेंस है। हाँ तो भूल गया, प्रॉफिट ऐसे नहीं बढ़ता है, अप्रोप्रिएशन बढ़ता है। तो पहले आपका जो प्रॉफिट आएगा उसमें सारा अप्रोप्रिएशन होगा, अप्रोप्रिएशन करने के बाद जो प्रॉफिट बचता है वो प्रॉफिट शेयरिंग शेयर रेशियो में जाता है। मतलब अगर कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है तो वो दे दो, कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लेना है तो ले लो, पार्टनर सैलरी देना है तो दे दो, कमीशन देना है तो दे दो, रिजर्व में ट्रांसफर करना है कर दो, करके जो बचेगा वो शेयर बढ़ता है पार्टनर्स में।
बस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ही एक अप्रोप्रिएशन आइटम है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स तो कुछ दिया नहीं है, और कोई अप्रोप्रिएशन दिया है नहीं। मतलब मेरे को सुनो ना, ये 2011 का प्रॉफिट है ना, 2011 में जितना भी इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना है वो देना पड़ेगा, पहले अप्रोप्रिएशन करना पड़ेगा, करके जो बचेगा वो डिविजिबल प्रॉफिट है, वो डिवाइड होगा Partner में उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। मतलब नहीं समझ पा रहे हो तो देखो ना, कौन मना किया है। आइए ना सर, वर्किंग नोट नंबर 3 मैं निकाल रहा हूं शेयर इन प्रॉफिट। आ, क्या, क्या नाम था उसका, ए ना, तो A share in profit, A's share in profit निकालना है। हाँ सुनो ना, मैं बोल रहा हूं, हाँ, ये 2011 था, प्रॉफिट ऑफ 2011 ये था 3670। समझो ये पीएल अकाउंट से निकल के आया, पीएल अकाउंट से प्रॉफिट है। अब एप्रोप्रिएशन करना है, एप्रोप्रिएशन में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल होगा 2011 का। अरे बोलो ना, और मेरे शब्दों पे बहुत ध्यान से सुनना सर, प्लीज इसको हल्के में मत लेना, चाहे इतना ही आसान लग रहा अभी, बाद में यही सब चीज केस करेगा आपको। इस साल 2011 जिस साल डेथ हुआ है, अब कौन कौन से Partner को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दियो? देख ए मर गया था, बी और सी बचा था, तो सिर्फ बी और सी को दियो कि ए बी सी तीनों को दियो? तीनों को दिए, क्योंकि ए बी तो लेके गया ना दिसंबर तक का, दिसंबर तक का, दिसंबर तक का। अगर दिसंबर तक नहीं बोला होता सब में तो उसको कब तक का दिए होते, सितंबर तक का। तब, तब क्या होता सुनो ना, ए और बी का पूरा साल का इंटरेस्ट देते, सिर्फ 9 मंथ्स का लेते। समझो कहाँ ट्रिक हो सकता है, ये बचा लिया उल्टा आपको। तो मैं बोल रहा हूं तीनों Partner को इंटरेस्ट देना है, तो एक जन का 10,000, एक जन का 6,000, एक जन का 4,000, टोटल 20,000 के ऊपर 10%, यानी कितना रुपया, 2,000 इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना पड़ेगा। माइनस करने के बाद कितना बच रहा है, देखो 1670 बच रहा है। बोलो ना हाँ, अरे बोलो ना हाँ, हाँ सर। ये जो है ना मुन्ना, समझो ध्यान से, ये है डिविजिबल प्रॉफिट। शेयर ऑफ, अ, वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो मैंने दे दिया, उसका पोस्टिंग मुझे अलग से नहीं करना। हाँ प्रॉफिट को डिवाइड करना है, तो मैं लिख रहा हूं एज शेयर इन प्रॉफिट। तुम समझा कहां छोटा छोटा कदम पे धोखा है। ये 1670 में ए का शेयर आधा है तो उसको आधा दे दो। अरे बोलो आधे आधे कितना, 835। 90% बच्चा लोग क्या करेगा पता है, वो 3670 का आधा दे के बढ़ जाएगा।
डेंजर।
तुम भी वही सोच रहा था ना? हाँ,
हाँ तो बना लिया।
मतलब इस सम के प्रति ना सर ये फीलिंग आ रही है।
ड्रॉ कर ली इधर।
अच्छा 835 समझ में आया सबको? हाँ सर मैं आगे बढ़ूं, लिख लिया आपने सबने? मैं हटा दूं स्क्रीन से इसको अब।
चलो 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 835 मैं उठा के लिख देता हूं यहां पर। ये वर्किंग नोट कितना बना? थ्री एट थर्टी फाइव। और मजा का बात सुनो ना, ये करंट अकाउंट और रिवैल्यूएशन कब क्लोज किए थे? करंट अकाउंट इसमें ड्राइंग्स कब तक का बैलेंस था याद है? ड्राइंग्स कब तक का बैलेंस था? नौ महीना का, मतलब ये थर्टीएथ सितंबर को ही ट्रांसफर कर दिया होगा शायद। नहीं नहीं थर्टीएथ सितंबर को नहीं होगा, क्योंकि ये लोग बताया थर्टी फर्स्ट दिसंबर लास्ट लाइन में। ओहो, मन तो कर रहा था कि थर्टीएथ सितंबर मार ही दें, किंतु क्वेश्चन के तहत ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर ही होगा सारा। तो मतलब ये वाला भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर इलेवन को हो रहा है। वैसे रिवैल्यूएशन पहले ही हो गया था, पर एंट्री दिसंबर में ही होगा फिर, क्योंकि सारा एंट्री कब मांगा है? थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। और कुछ नहीं बचा। अब जो भी बैलेंस है वो एज एग्जीक्यूटर में, यही तो पूछा था कि कितना देना है, तो अब जो भी बैलेंस बच रहा है मुन्ना, वो चुपचाप एज एग्जीक्यूटर में डाल दो, एज एग्जीक्यूटर। और आपसे यही पूछा था उसका लीगल एयर को कितना रुपया मिलेगा, तो बैलेंस करके निकाल दो, आंसर मिल जाएगा सर। अरे वाह, एकदम इक्वल लाइन ड्रॉ हुआ था, ना ज्यादा ना कम। ये बहुत अच्छा लगता है ना जब एस्टिमेशन एकदम परफेक्ट निकल जाता है ना, तो ऐसा लगता है अपुनिज भगवान है। कितना आ रहा है? एटीन फाइव टू फाइव, देख लेना भाई, हमको नहीं पता। बोलो कैसा लगा? अच्छा लगा, कैसा लगा? अरे कैसा लगा? अच्छा लगा, कैसा लगा? अच्छा लगा, बोलो बढ़िया लगा ना सर? सब बढ़िया है, देखो जो भी बोलो क्वालिटी सब का बढ़िया है, ठीक है ना। तो ये सब खत्म। चलो सर अब सम नंबर सिक्स शुरू करते हैं। सिक्स नहीं, सिक्स नहीं, सॉरी सिक्स तो हो ही गया था। Six, sorry sorry, this is not the number baby, it is number five, पांच। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं सर, बहुत बढ़िया सम है सर, बहुत बढ़िया सम है सर। ये अगर आप छोड़ के जाते हो ना सम सर, तो अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने वाला बात हो गया सर, ठीक है ना। ये सम आपको इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में भी मिल जाएगा सर, कोई मेरा बनाया हुआ सम नहीं है, पर इंस्टीट्यूट के बोलते हैं ना दिल के बहुत करीब वाला सम, ये वाला, ये वाला वापस से बता रहा हूँ, ये कोरियन लव वाला इंस्टीट्यूट ऐसे करता है इस सम को देख के बार बार, ठीक है ना, समझ गया मेरा बात? हाँ, और एक तो, और एक तो होता है ना, एक तो ऐसे कुछ ऐसे बनाता है लोग, हाँ ये रहा ऐसे वाला, ऐसे वाला इंस्टीट्यूट ऐसे सम करना देख के ऐसे ही करता है बार बार। तो इसीलिए सर इंस्टीट्यूट का जब इतना दिल के करीब वाला सम है तो हमें करना चाहिए। पर मेरा एक रिक्वेस्ट मानो, ये वाला सम ना सर आप तीन बार पहले रीडिंग करो, उसके बाद ही, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा सर। थोड़ा सा ना लैंग्वेज थोड़ा सा ट्रिकी है सर। और जो बच्चे वीडियो देख रहे हैं सर, आप सर इसको ना पॉज करो मेरे को पहले, क्योंकि मैं तो आगे चल रहा हूं, आप पॉज करो और इसको अच्छे से रीड कर लो इस क्वेश्चन को तीन बार, उसके बाद ही आगे देखना सर। तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोग ये सम तीन बार रीड करके फिर ही आगे मेरा चर्चा सुन रहे हो, और अगर रीड नहीं किया तो मैं फिर से बोल रहा हूं, रीड कर लो फिर ही चर्चा सुनो। ये है क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। क्या बोल रहा है देखो, इंस्टीट्यूट का बुक का ही सम है सर, मेरा कोई बनाया हुआ सम नहीं है, don't worry. क्या बोल रहा है यहां पर, इस पे चर्चा कर लिया जाए, ये सब हटाओ। क्या बोल रहा है उस पर थोड़ा ध्यान देते हैं सर। बोल रहा है, लास्ट लाइन पढ़ रहा हूं, prepare an account showing the amount due to Peter legal representative as on 30th September 16 along with necessary workings. तो बोला एक अकाउंट बना के दिखाओ जिसमें पीटर का जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है, मतलब लीगल एग्जीक्यूटर, उसको कितना मिलेगा। तो मन में तुरंत आ रहा है भैया अगर एग्जीक्यूटर को कितना रुपया देना है ये पता करना है, मतलब पता कर लो ना टोटल कितना रुपया देना है, यही पता करना है ना। तो भैया कैपिटल बना लेंगे, कैपिटल से निकाल लेंगे। सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो। पर आप सब पढ़े इसमें ना फिक्स्ड कैपिटल मेथड बोला इस समय, आप लोग रीड कर लिए होंगे। फिक्स्ड कैपिटल है, फिक्स्ड और करंट दोनों अकाउंट है ना, कैपिटल और करंट। हाँ तो ठीक है भैया, ऐसे तो कैपिटल से ही करते हैं। हम्म, सही बोल रहे हो, मगर इस सम में एक ना लोचा कर दिया सर एक लाइन में, जिसके वजह से इस सम में आपको कैपिटल के साथ करंट अकाउंट दोनों बनाना पड़ेगा। तो क्या झमेला कर दिया मैं बताता हूं, क्या झमेला कर दिया या क्या पॉइंट है जिसको लेके तकलीफ है। मैं पहले ही वही पॉइंट पे आपको दिखाता हूं, पॉइंट नंबर फाइव पे हिट करवाता हूं। इतना सुंदर से छुपाया है ना कि नजर में भी नहीं आएगा, ऐसा पॉइंट बोला है। जरा पढ़ने दो मुझे क्या बोल रहा है। All the assets to be revalued on the date of retirement और डेथ। बोला किसी भी Partner का डेथ और Retirement होगा तो हम लोग एसेट लाइबिलिटी रीवैल्यू करेंगे, वो तो करते ही हैं, पता है मुझे। And the profit and loss, जो भी प्रॉफिट लॉस आएगा, to be debited and credited to capital account in profit sharing ratio. और बोलता है रिवैल्यूएशन प्रॉफिट लॉस आएगा ना, उसको कैपिटल अकाउंट में डाल देना।
आप सम पढ़ रखे हैं, बाकी कोई आइटम के लिए लिखा है कि कैपिटल में जाएगा? नहीं। मतलब ये लोग ये समझाना चाह रहा है कि सिर्फ और सिर्फ रीवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट लॉस है, वर्ड पे ध्यान देना, रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट लॉस है ना, उसका एंट्री कैपिटल अकाउंट में दिखाना। इसका मतलब बाकी सारा एंट्री कहां दिखाना, वो तो कैपिटल में नहीं दिखाना है, तो कौन सा अकाउंट बचा? करंट। यानी बाकी सारा एंट्री करंट अकाउंट के थ्रू दिखाना पड़ेगा। मतलब इस समय मेरा बात समझो मुन्ना, अगर अभी भी नहीं समझो कोई बात नहीं, अभी देखोगे ना पूरा प्रक्रिया तो आपको समझ में आ जाएगा। इस समय आपको क्या नाम था उस आदमी का, पीटर था ना, हाँ, तो आपको पीटर्स, पीटर को एक पीटर्स कैपिटल अकाउंट बनाना चाहिए। अब ये ज्यादा बड़ा बनाने का जरूरत नहीं है, चार लाइन काफी होगा, एक दो तीन चार। और बाकी सारा एंट्रीज करने के लिए, बाकी सारा देना लेना करने के लिए कौन सा अकाउंट बनाना चाहिए? करंट अकाउंट बनाना चाहिए। और सुनो ना, कैपिटल में लास्ट में जो भी बैलेंस आता है वो कहां जाएगा पता है? एग्जीक्यूटर में। और इस बार इवन करंट में भी जो बैलेंस आएगा ना, उसको भी एग्जीक्यूटर अकाउंट में डाल देना। नहीं समझा मेरा बात? कौन सा अकाउंट में? तो अब एग्जीक्यूटर अकाउंट में इकट्ठा कर देंगे, कैपिटल का दस हजार रुपया, करंट का बीस हजार, टोटल तीस हजार देना है। एग्जाम्पल समझो, दस बीस कहीं लिखा नहीं है, मैंने एग्जाम्पल में बोला कि <coughs> मान लो कैपिटल में टेन आया और करंट का बैलेंस जो है बीस हजार है, तो दोनों को मिला के तीस हजार मिलेगा ना उसको। तो ये वाला टोटल दिखाने के लिए करंट के बाद मैं एक आपके लिए एज एग्जीक्यूटर अकाउंट भी बना लेता हूं। हाँ, ये एग्जीक्यूटर अकाउंट चार लाइन उससे ज्यादा का मतलब नहीं है सर, ये चार लाइन से ज्यादा का मतलब नहीं, चार लाइन भी नहीं लगेगा, बस सेफ्टी के लिए चार लाइन बोल दिया, वैसे तो तीन लाइन में खत्म हो जाएगा, पर देखने में थोड़ा सुंदर लगे इसलिए चार लाइन बोल दिया। तो इस बार थोड़ा मेहनत बढ़ गया, आपको एक तो कैपिटल अकाउंट बनाना है। कैपिटल में सिर्फ एक ही आइटम का पोस्टिंग आएगा, that is revaluation profit loss. उसको छोड़ के बाकी सारा चीज कहां ठूसना है? करंट में डालना है। आप पहले ये अकाउंट बना लो सर, कैपिटल अकाउंट चार लाइन का बना लो, करंट अकाउंट थोड़ा सा बड़ा बना लो, छह सात लाइन का बना लो या आठ लाइन का बना लो, चलो उससे ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगा। और एक एग्जीक्यूटर भी बना ही लो सर, एग्जीक्यूटर अकाउंट चार लाइन का।
और इसके अलावा अब जो भी जरूरत पड़ेगा आपको पता है वो सारा क्या बनने वाला है, वर्किंग नोट्स में बनने वाला है। और ये सारा कहानी करने के लिए कब बोला है, तुम ध्यान दिया नहीं है शायद लास्ट लाइन में मैं जब पढ़ रहा था, ये लोग बोला ये सारा एडजस्टमेंट कब करना है, थर्टीएथ सितंबर सिक्सटीन को। तो लगता है वो आदमी सिक्सटीन को मरा होगा, क्या नाम है, पीटर है ना, पीटर, हाँ पीटर शायद सिक्सटीन में इसका डेथ हुआ होगा, देख के तो समझ में आ रहा है। पर ठीक है, तुम लोग ये सब रीड कर रखा है, मैंने तो अभी तक रीड किया नहीं है, मेरे को जो समझ में आ रहा है मैं बोल रहा हूँ, मैं पढ़ना चालू करता हूँ सर। चलो क्या बोल रहा है मेरे को पढ़ने दो। Peter, Paul and Prince were partner sharing profit loss in the ratio two one one. तो पीटर, पॉल और प्रिंस है, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो टू वन वन दिया, कोई दिक्कत का बात नहीं है। फिर बोल रहा है अपने को, it was provided in the partnership deed that in the event of retirement और death of a partner he और his legal representative would be paid. क्या क्या मिलेगा उन लोग को उसका बात कर रहा है, चर्चा कर रहा है, ठीक है। बोलता है the balance in capital, बोले कैपिटल का जो बैलेंस है उसको देना ही पड़ेगा। तो ऑब्वियस सा बात है, जो मरा है उसका कैपिटल का बैलेंस उसका पड़ोसी को देंगे क्या, गजब बात है। तो मतलब बोलना चाह रहा है कि कैपिटल अकाउंट में कोई बैलेंस आएगा, तो मैं ऐसे लिख के, मेरे को डेट वेट नहीं पता अभी, मैं लिख रहा हूँ बाई बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस नहीं होगा वो देना पड़ेगा। अब ये कोई बोलने का बात नहीं कि ऑब्वियसली करंट अकाउंट में भी कोई बैलेंस तो होगा ही, ओपनिंग बैलेंस वो भी देना ही पड़ेगा, बोले चाहे ना बोले भाई देना तो पड़ेगा ही, क्योंकि जाने वाले का पैसा मार के नहीं रख सकता बेटा, ठीक नहीं लगता ना, जा रहा है कोई उसका ही पैसा मार लिया। हम्म। फिर क्या बोल रहा है, his share of goodwill of the firm, oh goodwill का शेयर भी मिलेगा, बोलो कैपिटल में मार दूँ बाई शेयर इन गुडविल, नहीं नहीं भैया कर देते, करते कैपिटल में भैया, पर इस समय बोला कैपिटल में सिर्फ रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट लॉस, इसीलिए कोई बात नहीं, आप शेयर ऑफ गुडविल देना है पड़ेगा, मैं समझता हूँ शेयर इन गुडविल, मगर इसका एंट्री कहाँ करेंगे, करंट में। ये ऐसे लिखेंगे आप, वो क्या कैपिटल अकाउंट नहीं लिखेंगे, नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसे लिख सकते हैं, शॉर्टकट अलाउड है ये वाला शेयर इन गुडविल। जब सिंगल डिसीज पार्टनर का बना रहे हो तो नाम लेके लिख दो क्या चीज का पैसा दे रहे हो, share in goodwill, share in policy, share in profit, आप ऐसे लिख सकते हो। भरोसा नहीं हो रहा है इंस्टीट्यूट का बुक खोल के देखो, मेरे से मत पूछो। इसके बाद बोलता है share in goodwill of the firm valued at, अच्छा इसका वैल्यूएशन कैसे करेंगे बोल रहा है टू इयर्स परचेज, अच्छा नंबर ऑफ इयर्स परचेज कितना बोल रहा है टू, अच्छा ऑफ, ध्यान से देखना क्या वर्ड बोल रहा है, normal average profit, average profit लेना है, किंतु वर्ड बोल रहा है नॉर्मल। मेरे को ना थोड़ा सा ना वो वाला फीलिंग आ रहा है, नॉस्टैल्जिक फीलिंग, नॉस्टैल्जिक समझता है, पुरानी यादें। गुडविल जब वैल्यूएशन सिखा रहे थे भी आप नॉर्मल प्रॉफिट बता रहे थे हम लोग को, उसमें क्या होता है ना, वो लोग प्रॉफिट के अंदर कुछ एबनॉर्मलिटीज डाल देता है, एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल गेन। और आपने बताया था कि गुडविल वैल्यूएशन करने के लिए जो भी एवरेज प्रॉफिट लेते हैं उसमें एबनॉर्मलिटीज नहीं होना चाहिए, it should be free from abnormalities. लग रहा है ऐसा कुछ कहानी बोलेगा, एबनॉर्मल आइटम बोलेगा, ठीक है हम लोग कर लेंगे। किंतु बोला after charging interest on fixed capital. ओ मतलब सुनो ना, तुम पहले तुम अपना एवरेज प्रॉफिट निकाल लेना। अरे तेरी क्या डांस हो रहा है, यही तो अच्छा नहीं लगता। सुनो हम क्या बोल रहे हैं, पहले तुम लोग ना अपना एवरेज प्रॉफिट निकाल लेना, वो लोग बोल रहा है। अब उसमें से क्या माइनस करने बोल रहा है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल करके ये वाला जो फिगर आएगा ना, इसको इंटू टू करोगे तो गुडविल आएगा। सिर्फ एवरेज प्रॉफिट नहीं, एवरेज प्रॉफिट आफ्टर चार्जिंग क्या बोला है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ठीक है कर देंगे, उसमें क्या बात है, क्वेश्चन पेपर भगवान है, जो बोलेगा हम कर ही देंगे। बोल रहा for the last three years. अच्छा एवरेज प्रॉफिट कितने साल का लेना है, लास्ट तीन साल का, to thirty first December preceding the retirement of that. अरे भाई ईयर एंड उनका थर्टी फर्स्ट दिसंबर होगा शायद, तो बोला जिस साल मरा है उसके ठीक पहले वाला साल से तीन साल लेना है, नॉर्मल सम हो गया सर फिर तो। तो अगर मरा है मान ले 2016 में, तो 15, 14, 13 ये तीन साल का एवरेज प्रॉफिट लेना, उसमें से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल माइनस कर देना, सब सारे Partner का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल करके जो आएगा एडजस्टेड, uh, एवरेज प्रॉफिट रहेगा, उससे इंटू टू करना, गुडविल मिल जाएगा तुमको, फिर शेयर दे देना जिसका जो है, तो शेयर इन गुडविल देना पड़ेगा, ये मैंने लिख दिया, ठीक है। फिर और क्या है बात कर रहा है, बोलता है ही शेयर ऑफ प्रॉफिट देना पड़ेगा। ओ शेयर ऑफ प्रॉफिट नहीं समझा, ब्रोकन पीरियड का शेयर ऑफ प्रॉफिट नहीं देना पड़ता है, उसका एंट्री करते हैं हम लोग PL suspense to deceased partners. Capital लिखने का मन हो रहा है किंतु इस बार कैपिटल नहीं करंट होगा, तो मैं क्या बोल रहा हूं यहां पर बाई पीएल सस्पेंस लिख दो, समझ जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस सस्पेंस। अगर आपको ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है ना, बाई शेयरिंग प्रॉफिट भी लिख सकते हो, वो जितना दिन जिंदा रहता है उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट देते हैं। वो लोग क्या बोल रहे हैं देखते हैं, his share of profit from the beginning of accounting year, year के स्टार्टिंग से लेके to the date of retirement of that. हाँ ठीक ही बोल रहा है, ईयर के स्टार्टिंग से, हाँ जिस दिन मरा है वही ब्रोकन पीरियड का प्रॉफिट देना है। Which shall be taken hmm, on proportionate basis. अरे एक ही तो बात है, प्रपोर्शन मतलब जितना दिन जिंदा था उतना दिन का प्रॉफिट देना है। ऑफ प्रॉफिट ऑफ क्या लिखा है, प्रीवियस ईयर। अच्छा अच्छा याद करो, जिस साल मरता है उस साल का जो प्रॉफिट लेते हैं वो उसका बेसिस बोलेगा ना, तो लोग बोल रहा है प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट को ही करंट ईयर का प्रॉफिट मान लेना, प्रीवियस ईयर का प्रॉफिट बेस मानने बोल रहा है। एज इंक्रीज बाय ट्वेंटी, ओहो नहीं नहीं, ये लोग क्या बोल रहा है सुनो ना, जिस साल डेथ हो रहा है ना या Retirement हो रहा है जो भी है, बोला इसका पहले साल का जो प्रॉफिट है वो ले लो और इसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट जोड़ दो। मैं बोला जोड़ दिया, बोला वो इस करंट ईयर का प्रॉफिट मान लो <laughs> और उसको फिर बांट दो।
मतलब पिछले साल का प्रॉफिट अगर एक लाख है तो जिस साल मरा है उस साल का प्रॉफिट चाहिए ना, तो बोलता है उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट जोड़ दो एक लाख में, एक लाख पच्चीस हजार इस साल का प्रॉफिट है। बात समझ में आ रहा है? तो ठीक है, शेयर ऑफ प्रॉफिट भी देना है, दे देंगे, दे देंगे, कोई दिक्कत है आपको देने में? दे देंगे भाई, अभी अभी फिगर्स नहीं पता मुझे, ठीक है, किंतु प्रीवियस ईयर को बेस लेना है, ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ाना है, ठीक है। Interest on fixed capital at ten percent per annum, interest on fixed capital कितना है? Ten percent per annum. Hmm, though payable to partner, word पे ध्यान देना क्या लिखा है, though payable to partner will not be payable in the year of death और Retirement. ओहो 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 ओहो, मजा आने लग गया सर, क्या बोल रहा है तुम, पढ़ो फिर से। बोले हम लोग ना इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड कैपिटल देते हैं टेन परसेंट करके, तो मेरे को बहुत जोर से मन हो रहा था कि मैं बोल दूं कि इसको भी इंटरेस्ट, तुम मत लिखना अभी, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना चाहिए, किंतु बोला हाँ हम सबको देते हैं टेन परसेंट करके हर साल, किंतु क्या बोल रहा है, will not be payable in the year of death और Retirement. माने अगर किसी Partner का डेथ हो गया तो उस साल उसको नहीं देंगे, बाकी लोगों को तो देंगे ही। तो इसका मतलब देखो नॉर्मल रूल के हिसाब से ये पीटर जितना दिन जिंदा था उतना दिन का इंटरेस्ट कैपिटल मिलना चाहिए, किंतु ये लोग अपने पार्टनरशिप डीड में लिख रखा है कि भैया अगर किसी Partner का डेथ हो जाता है उस साल उसको हम लोग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देंगे। तो भैया डीड तो मानना पड़ेगा, भगवान है क्वेश्चन पेपर, तो इसका मतलब मन तो बहुत था कि दे दें इसको, किंतु I am sorry Peter, I will not be able to give you interest on capital, question मना कर दिया। मेरा पॉइंट समझा? नॉलेज कितना भी हो, क्वेश्चन पेपर भगवान होता है, याद रखना ये बात। सर ठीक है, सर ठीक है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देना है in the year of death, उसको नहीं मिलेगा, ठीक है, बाकी तो देना ही है, ठीक है। आगे और क्या बोल रहा है, Peter died on thirtieth September sixteen. अच्छा पीटर कब मरा है? थर्टी सितंबर सिक्सटीन को, ठीक है। The books of accounts are closed on calendar year basis January to, अच्छा अच्छा कैलेंडर ईयर मतलब बोल रहा है ईयर चालू हो रहा है फर्स्ट जनवरी को, अगर कहां गया ऐसा यार, हाँ अगर ईयर चालू हो रहा है फर्स्ट जनवरी सिक्सटीन तो ईयर एंड कब होगा? थर्टी फर्स्ट दिसंबर सिक्सटीन। और इस बेचारे का डेथ कब हुआ है? थर्टीएथ सितंबर सिक्सटीन को मर गया बेचारा पीटर। मतलब Peter was alive from January to September, that is how many months? Nine months. तो मैं एक बात बोलूं क्या, सीधा सीधा बात, इसको ये जो शेयर ऑफ प्रॉफिट दोगे ना नाइन मंथ्स का दोगे। अरे बोलो ना, जितना दिन जिंदा है उतना दिन का ये लोग बोला था ना, तो बस वही देंगे सर। समझ में आया मेरा बात? क्या नहीं समझ में? इतना देर से बोल रहा हाँ हाँ, और अभी बोल रहा नहीं समझ में आया। जितना दिन जिंदा है उतना दिन का प्रॉफिट देंगे ना। तो इस साल कितना दिन जिंदा है वो? सितंबर तक। तो जनवरी सितंबर कितना महीना होता है? तो नौ महीना। तो प्रॉफिट भी कितने महीने का देंगे? नौ महीने का।
समझ में आया अब? हाँ, अब क्या हो गया, अब आगे और क्या बोल रहा है पढ़ने दो। ऑल, अच्छा ये रिवैल्यूएशन बोल रहा है, अब मेरे को नहीं पता रिवैल्यूएशन में प्रॉफिट आएगा लॉस आएगा, मैं बस इतना ही बोलना चाह रहा हूँ। सुनो सुनो सुनो, इधर देखो इधर देखो, अगर प्रॉफिट आएगा ना, सुना, अगर प्रॉफिट आएगा तो मैं बाई रिवैल्यूएशन लिख दूँगा, लॉस आएगा तो टू रिवैल्यूएशन लिख दूँगा, बस यही समझ में आ रहा मुझे, इसके अलावा मुझे अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा। लेकिन जो भी है कैपिटल अकाउंट में डालने बोला है लोग, ठीक है मैं डाल दूँगा कैपिटल में, आपको कोई दिक्कत है नहीं? पढ़ने दो सर, आप बाद में पढ़िए, ठीक है चलो ना। क्या बोल रहा है देखो आगे, the balance in fixed capital as on first January 16, Peter का 10,000 है, पॉल का 5, प्रिंस का भी 5। पॉल और प्रिंस का क्या करना है, मुझे पीटर का चाहिए 10,000, मुझे पता चल गया, सुनो ना, वन तेरी वन वन सिक्सटीन, ये बैलेंस 10,000 है। डेथ का ईयर 16 ही तो है, बोल भी तो रहा है। तो ना करंट अकाउंट का भी ओपनिंग बैलेंस वन वन सिक्सटीन को ही आएगा, नहीं समझा? ओपनिंग बैलेंस भाई वन वन सिक्सटीन को ही होगा ना, ऐसे देख रहा है, ऐसे क्या चाइनीज हम बोल रहे हैं, गजब बात करते हो। हाँ इधर देखो, फिर बोल रहा है the balance in current account on first January 16 where Peter का 20, पॉल का 10, प्रिंस का 7। मुझे सबसे मतलब नहीं, मुझे पीटर का चाहिए। पीटर का कितना मिल गया? 20,000। ये भी ठीक लग रहा है मुझे, कोई दिक्कत है आपको? नहीं सर। आगे देखने दो, drawings of Peter till thirtieth September 16 were 10,000। Drawings को करंट अकाउंट में क्लोज कर दो, 10,000 बोल रहा है, तो to Peter's drawings, drawings close होता है, बचपन से सीखा हुआ है। फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड में, सॉरी फिक्स्ड कैपिटल मेथड में ड्राइंग्स करंट में ही क्लोज होता है, तो मैं करंट अकाउंट में क्लोज कर दिया 10,000। अब बचपन का बात अगर भूल गए होंगे, पीएल एप्रो में जो सीख के आए हो तो कांड है सर, हम्म, वो सब याद रखना पड़ेगा। आगे बोल रहा है the profit of the firm, profit of the firm, हाँ, before charging interest on capital, अभी तक इंटरेस्ट ऑन कैपिटल माइनस नहीं किया है, फॉर द कैलेंडर ईयर 13 14 15, अच्छा हाँ 15, 15 तक ही दिया है, हाँ मरा था 16 में, गुडविल निकालने के लिए पहला 3 साल का प्रॉफिट चाहिए, तो ठीक ही है 13 14 15, 1 120 1 लाख 50 रेस्पेक्टिवली। अब ये प्रॉफिट क्यों दिया आप समझ गए, गुडविल के लिए मुझे शेयर ऑफ गुडविल देना पड़ेगा, हाँ लिखा हुआ ही है, ठीक है। और आगे बोलता है the profits include the following abnormal items of credit. Abnormal items of credit, credit मतलब है प्रॉफिट है, इसमें जोड़ दिया है, क्या क्या चीज जोड़ दिया, बोलता है प्रॉफिट एंड सेल जोड़ दिया, ये 3 साल का दिया है, और कोई इंश्योरेंस क्लेम रिसीव जोड़ दिया है, अच्छा क्रेडिट कर दिया है।
मतलब प्रॉफिट में जोड़ दिया, प्रॉफिट बढ़ गया है। अपने लोग जब गुडविल वैल्यूएशन करेंगे, the profit that we take it should be free from abnormalities. ये कोई गलती नहीं है, मेरा बात समझो। ये जो ये लोग जोड़ दिया है प्रॉफिट में, क्या कोई गलती किया है? नहीं नहीं, गलती नहीं है भैया, सिर्फ गुडविल वैल्यूएशन के लिए हम लोग का रूल है कि हम लोग जो प्रॉफिट लेते हैं it should be free from all abnormalities. तो हमको क्या करना पड़ेगा, ये एबनॉर्मल गेन है, ऐसे सोचो ना, एबनॉर्मल गेन है तो ये लोग ऐड करके प्रॉफिट बढ़ा लिया होगा, इसका इफेक्ट नलीफाई करना है, निकालना है, तो अब मैं क्या करूँगा, माइनस करूँगा, तो ये सब माइनस करूँगा तो मेरा काम हो जाएगा। क्या मेरा बात समझ में आ रहा है? अरे बोलना, मेरा बात समझ में आ रहा है? मेरा बात समझ में आ रहा है? अब आगे आगे सुनो, ठीक है मैं निकाल लूँगा, मुझे उसमें कोई दिक्कत का बात नहीं है, किंतु मैं एक लाइन पहले पढ़ना चाहता हूँ आपके लिए। मैं आपके लिए इसमें एक लाइन पढ़ना चाहता हूँ। सर बीच का मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं वो बाद में पढ़ूँगा, मैं पहले एक लाइन पढ़ना चाहता हूँ। ऑन थर्टी जून सिक्सटीन, सिक्सटीन मतलब करंट ईयर, जिस साल मरा है, सितंबर में मरा है किंतु जून का ही बात कर रहे हैं। क्या हुआ जून में? The firm receive notice from insurance company. हमारा कोई इंश्योरेंस कंपनी, उसने हमें नोटिस दिया है, क्या चीज के लिए? That the insurance premium in respect of fire policy. अच्छा, कोई फायर पॉलिसी ले रखा होगा, बिजनेसमैन तो लेता ही है ना कि आग वाग लग गया उसके लिए पॉलिसी लेता है, तो कोई फायर पॉलिसी का बात कर रहा है। हाँ, क्या हो गया इसका insurance premium has been under charge. वो अच्छा, अंडर चार्ज मतलब कम चार्ज हुआ है, कम, कम पे हुआ हम लोग से, to the extent of six thousand, छह हजार रुपए का कम पे किए, कौन से साल में? इन द ईयर 2015। ओ, 2015 में हमने 6000 का प्रीमियम कम लिखा है, कम चार्ज किया 2015 में। हम्म, and, and the firm has to pay immediately, और बोलता अभी के अभी इस प्रीमियम को पे करो। सुना, ये जो प्रीमियम पे कर रहे हैं, कब पे कर रहे हैं? 16 में। ये इंश्योरेंस प्रीमियम है कौन से साल का? 15 का। अब आप लोग तो पढ़े लिखे बच्चे हैं, थोड़ा सा मैं डिस्कशन कर लेता हूँ, मुझे ये सब डिस्कशन करना भी नहीं चाहिए आज के दिन, बट आपके लिए मैं थोड़ा डिस्कशन करना चाहता हूँ। अगर इस साल मैं इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर रहा हूँ 16 में आके, तो मैं इंश्योरेंस प्रीमियम पे करूँगा तो क्या एंट्री करूँगा, मुझे बस इतना बताओ। ए भैया इजी है ना, इंश्योरेंस प्रीमियम खर्चा है, डेबिट टू बैंक कर दो ना 6000 रुपया, ये खर्चा। हाँ हाँ हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगा ये लाइन आप बोले तो। किंतु आप जानते हैं जो इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर रही है कौन से साल का है? पिछले साल का है, 15 का है।
पिछले साल का इस साल, मतलब कहीं ना कहीं मैं अपना गलती ठीक कर रहा हूं। पिछले साल का गलती इस साल ठीक हो रहा है, क्योंकि ये इंश्योरेंस प्रीमियम कौन से साल का था? पिछले साल का। अंडर चार्ज हो गया था, मैंने बुक्स में कम लिख दिया था, हाँ रिकॉर्ड नहीं कर दिया था। अब इस साल रिकॉर्ड भी करना है, पे भी करना है, पर ये, ये रिकॉर्ड कौन से साल का कर रहे हैं? हम्म, मतलब पिछले साल का गलती इस साल अगर रिकॉर्ड कर रहे हैं, मतलब इस स्टेज थ्री का रेक्टिफिकेशन है। भैया भैया नॉमिनल अकाउंट की जगह पीएल एडजस्टमेंट यूज होता है। हाँ, तो इंश्योरेंस प्रीमियम सोचो नॉमिनल अकाउंट है, इसके जगह मुझे profit and loss adjustment account use करना चाहिए। मतलब सुनो ना, पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट होगा ना, बाकी छोड़ो ना, हमको बाकी से मतलब नहीं है। पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट होगा, बोलो हाँ। पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट मतलब पिछले साल का प्रॉफिट बढ़ेगा कि कमेगा? भैया पीएल एडजस्टमेंट भैया खर्चा, भैया भैया प्रॉफिट कम हो जाएगा, debit all expenses and loss, ये एक्सपेंस है तो इसके वजह से प्रॉफिट कम हो जाएगा। इसका मतलब, इसका मतलब सुनना, ये जो, ये जो 2015 का ये लोग प्रॉफिट दे रखा है ना, 15 का प्रॉफिट, ये सही प्रॉफिट नहीं है। इस प्रॉफिट में 6000 कम करना पड़ेगा, रेक्टिफिकेशन करना पड़ेगा। ये रेक्टिफिकेशन है, सोचो। अरे बोलो ना हाँ, रेक्टिफिकेशन है, बोलो ना हाँ। सारे बच्चे लोग एकदम समझ में आ रहा है ना सबको मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? हाँ। और दूसरा बात, एक इफेक्ट तो प्रॉफिट में जाएगा, और क्योंकि तुमको पता है कि मैं गुडविल निकालने के लिए करेक्ट प्रॉफिट लूंगा तो मुझे प्रॉफिट करेक्ट करना है। दूसरा इफेक्ट सुनो, पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट हो रहा है। इधर देखो, अगर मैं एक पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट बना रहा हूं, सुनना ध्यान से, अगर मैं पीएल एडजस्टमेंट बना रहा हूं, PL adjustment account debit to bank account, entry मारूंगा 6000। और तुम सीख रखा है पीएल एडजस्टमेंट का जो बैलेंस है ना, कहां क्लोज करते हैं? कैपिटल अकाउंट में। तो यहां पर तो तीन तीन Partner हैं, तीनों Partner बांटना पड़ेगा। क्या क्या नाम था? पीटर, पॉल और कौन? Prince. Two is to one is to one, मतलब two by four, one by four और वन बाई फोर बांटना चाहिए। अरे बोलो ना हाँ। 6000 को अगर बांट रहे हैं तो 3000, 1500 और 1500 बांटना चाहिए। हमको उतना मतलब नहीं है, मेरे को पीटर से मतलब है। तो पीटर ये शेयर ऑफ लॉस 3000 लेके जाए, तो पीटर कैपिटल में नहीं करेंगे, करंट अकाउंट। अच्छा कैपिटल नहीं लिखना चाहिए मुझे, करंट लिखना चाहिए, क्योंकि कैपिटल में सिर्फ और सिर्फ रिवैल्यूएशन आएगा। तो करंट अकाउंट में जाके मुझे लॉस भी मारना चाहिए, लॉस का पोस्टिंग करना चाहिए। Peter's current account debit to PL adjustment. कैसा लग रहा है पॉइंट? बढ़िया पॉइंट है सर, सोच के देखो, इंडिविजुअली सोचोगे तो बहुत बढ़िया लगेगा।
और पहले तो समझ में नहीं आता, अब यही है प्रैक्टिस करना बच्चे। अब ये सब सम देखो इंस्टीट्यूट क्यों देता है, उसको पता है कि भैया सारा बच्चा का दम का बात नहीं है, किंतु अगर आप एक बार समझ गए ना बच्चे, तो एक बार समझेंगे छोड़ने से नहीं होगा। ये सम को हाथ से कम से कम तीन से चार बार लिख के करना पड़ेगा, तब जाके कॉन्फिडेंस आएगा। अरे भैया जब हम भी स्टूडेंट थे हमने भी तब ये सम किया था, ये बहुत पुराना सम इंस्टीट्यूट का बुक का, तो एक बार में हमसे भी नहीं हुआ था, विश्वास कर, हम भी जब स्टूडेंट थे ना पहली बार देख के हम भी बोल्ड हो गए थे, हम बोले बाप रे बाप ये क्या है। किंतु क्या है ना, जब तीन से चार बार प्रैक्टिस कर लिया ना सेम सम को हाथ से लिख के, कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो ठीक है चलो एक एक करके बात करते हैं। मैं पहला इसका तवज्जो ठीक करता हूं, इसको पीटर्स करंट अकाउंट में पोस्ट कर देता हूं, समझ रहे मेरा बात? मैं पीटर्स में पोस्ट कर देता हूं, तो मैं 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 गया करंट अकाउंट में, मैं यहां पर आके लिख रहा हूं टू, हाँ, profit and loss adjustment account, और ये किसका एडजस्टमेंट था मैं यहां लिख देता हूं, याद रहेगा आपको, ये इंश्योरेंस प्रीमियम का एडजस्टमेंट था, था तो छह हजार रुपया, जिसमें पीटर का शेयर था two by four, that is तीन हजार। समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा? अब मैं गुडविल वैल्यूएशन की तरफ जा रहा हूं, उसमें थोड़ा सा चर्चा चर्चा है, थोड़ा बात कर लेते हैं। रेडी है बात करने के लिए आप मेरे साथ? यहां तक लिख लो पहले। सर कैसा, कहां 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 से उठा के लाते हो ये सब सब? अरे मेरा उठाने का क्या है बच्चे, इंस्टीट्यूट पूछता है एग्जाम में, पूछा हुआ है, जाके देख लो पास क्वेश्चंस, समझ में आ जाएगा। अच्छा ठीक है सर, छोड़ो, आपके साथ तो क्या तर्क करना, कुछ नहीं, एक बार का मेहनत है बच्चे, अगर ये सब मेहनत अगर आप कर लोगे ना तो आपका accounts का मार्क्स एटी नाइनटी शूट कर जाएगा। यही सब तो फर्क होता है बच्चे, फोर्टीज फिफ्टीज और एटीज नाइनटीज में यही डिफरेंस होते हैं सब सब। अच्छा आ जाओ सर, मैं चला वर्किंग नोट नंबर वन करने, और इसमें मैं पूरा चर्चा करने वाला हूं पहले वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, और इसमें भी सबसे पहले मैं ना 2015 का प्रॉफिट को ठीक कर रहा हूं। मैं कैसे लिख रहा हूं आप देखो, स्टाइल देखो, तेरी तेरी 2015 का प्रॉफिट गिवन, वो लोग क्या प्रॉफिट दिया था मैं पहले ये पूछ रहा हूं आपसे। इधर देखो, वो लोग प्रॉफिट दिया था वन लाख फिफ्टी, समझ रहे मेरा बात, समझ रही हो, समझ रहे हो, वन फिफ्टी। अब इसमें से मैं रेक्टिफिकेशन कर रहा हूं, मुझे माइनस करना पड़ेगा, याद है ना कि भूल गया, हाँ माइनस करना पड़ेगा। मैं लिख रहा हूं rectification for insurance premium स्टाइल से लिखते हैं अंडर चार्ज। वो लोग यही वर्ड यूज किया था ना, हाँ, तो अंडर चार्ज किया तो मैं चार्ज कर दिया 6000, लो तो सही प्रॉफिट कितना है 144। ये जो है ना, this is your rectified profit for 2015। अब इस सिचुएशन के बाद, इस, इस वर्किंग के बाद मैं जब भी आपसे पूछूँ ना मुन्ना, बताना तो 2015 का प्रॉफिट कितना है,
वन फोर टू।
मेरा बात समझ रहा है, तुम क्या बोलोगे याद है 144, 150 मत बोलना, ठीक है। सुनो ना, मेरे को तो एवरेज लेना है किंतु नॉर्मल प्रॉफिट्स का, तो जो प्रॉफिट्स वो लोग दे रखे हैं उसमें एबनॉर्मलिटीज घुसा हुआ है, वो लोग क्या क्या सब जोड़ रखे हैं ना, profit on sale, insurance claim, क्या सब जोड़ रखा है, उसको हटाना पड़ेगा, ये रेक्टिफिकेशन नहीं है। हाँ, तो मैं लिख रहा हूँ calculation of normal profit. Sir कहाँ गुडविल में ये बात बताए थे, आज जाके काम आ रहा है, आखिरी दिनों में काम आ रहा है। सर मैं अगर कुछ भी बोलता हूँ ना क्लास में, वो कहीं ना कहीं आपको मिलेगा ही मिलेगा बिल्कुल। अगर किसी सम में नहीं मिला तो एग्जाम में तो पक्का ही मिल जाएगा। आ जाओ, कैसे देखता है सब मेरे को। 13, 14, 15। हाँ मैं पहले प्रॉफिट्स ले रहा हूँ जो दिया हुआ है, देखो यहाँ पर था वन लाख टेन, वन लाख ट्वेंटी, नहीं नहीं वन लाख टेन नहीं है, वन लाख है, वन लाख एक तो है और एक वन ट्वेंटी। फिफ्टीन का कितना, वन लाख फिफ्टी, नहीं सर वन लाख फोर्टी फोर। अब जो इसका एबनॉर्मलिटीज है उसको हटाने का कार्यक्रम किया जाए। स्टेप बाय स्टेप काम करोगे तो जिंदगी अच्छा रहेगा। माइनस कर रहा हूँ मैं profit on sale of asset, ये लोग क्रेडिट कर दिया था, मैं हटा रहा हूँ। Profit on sale of asset, profit on sale of asset पांच सात दस, पांच सात दस। मैं फिर से पूछ रहा हूं, क्या ये रेक्टिफिकेशन कर रहा हूं मैं? नहीं नहीं, सिर्फ एबनॉर्मल आइटम्स हटा रहे हैं, ये गुडविल वैल्यूएशन के वक्त ही होता है, हमेशा नहीं करते हैं सब, वो लोग गलत थोड़ी ना कर रखा है। Insurance claim received, insurance claim received तीन जीरो बारह, नहीं समझा बात, तीन हजार, जीरो हजार, बारह हजार, अरे वही नील नील, ठीक है ना। अब ये आपके जो आ रहे हैं प्रॉफिट से नॉर्मल प्रॉफिट से, पहला वाला कितना 92, एक तेरह, बाईस, वन ट्वेंटी टू। देख तो मैं ठीक बोल रहा हूं क्या? अच्छा, ये जो फिगर्स हैं इसमें से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या माइनस किया हुआ है?
नहीं।
नहीं सर, ये मेरा एवरेज नहीं है, सॉरी। हाँ ठीक ही बोल रहा हूँ, नॉर्मल प्रॉफिट है, किंतु इसमें से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल माइनस किया हुआ नहीं है, याद रखना, ये before charging interest on capital. ये लोग सम में क्या बोला था कि आपको नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट लेना है, तो मैं अब अगला स्टेप में आपके लिए निकाल रहा हूं नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट। सर क्या अपने मन से बना दिए नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट? कहां बोला ये लोग? उफ बाबा, पढ़ता तो तुम लोग है नहीं ठीक से, और फिर एक ही चीज पूछे जाता कहां बोला है। दिखाता हूं, लो लो, क्या बोला है? कौन सा एवरेज प्रॉफिट लेने बोला है? नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट। हम अपने मन से थोड़ी ना बोल रहे हैं भाई, ध्यान से पढ़ना होता है। इसलिए मैंने सम के स्टार्टिंग में बोला था कम से कम तीन बार पढ़ो। ये जित क्या होता है ना, आप लोग का सबसे बड़ा दिक्कत है आप लोग क्वेश्चन नहीं पढ़ते। आप लोग को ना सबसे पहले ना, अभी जब आप लोग एग्जाम से पहुंचने से पहले अगर आपको ये अकाउंट्स अच्छा बनाना है, मैं बोलता हूं कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले ना तीन बार पढ़ा करो। एग्जाम के दिन का बात नहीं कर रहा हूं, अभी तीन से चार बार पढ़ा करो, जिससे अपना क्वेश्चन के लैंग्वेज से एकस्टम्ड हो जाएंगे। दिक्कत क्या होता है ना, आप एग्जाम में क्वेश्चन पढ़ते समझ में नहीं आता। क्यों? क्यों आप लैंग्वेज से हैबिचुएटेड हो ही नहीं। एक बार क्वेश्चन पढ़ा, सोल्यूशन देखा, हो गया। आप लोग सोल्यूशन समझते हो, क्वेश्चन ही समझते हो। समझना क्वेश्चन है, फिर सोल्यूशन करना है। और आप लोग क्या करते हो, क्वेश्चन एक बार पढ़ते हो, समझ में नहीं है, सोल्यूशन देख के समझ लेते हो, अच्छा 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 ऐसे होता है। आप समझे ही नहीं कैसे होता है। आप समझे ना मेरा बात, मेरा क्वेश्चन समझ रहे हो ना? मैं पूछ रहा हूँ what is your father's name, तुम अपना ताऊ जी का नाम बता रहा है, नहीं अपने दादाजी का नाम बता रहा है, तुम क्वेश्चन ही नहीं समझ रहा है। फिर तुम, तुम रट लिया कि ये, ये होने से ये होता है, रटना नहीं है। क्वेश्चन को तीन चार बार पढ़ो, देखो तुम, तुम्हारा ना कॉन्फिडेंस अच्छा आ जाएगा, तुमको पता चल जाएगा लैंग्वेज क्या वो लोग डालता है। चलो ठीक है, ज्यादा ज्ञान हो गया। नॉर्मल एवरेज प्रॉफिट, ये एवरेज करना है, इक्वल्स टू, कैलकुलेटर चलाओ, 92 प्लस वन लाख थर्टीन प्लस वन लाख twenty two divided by three, ninety two एक तेरह एक बाईस तीन, वन लाख नाइन थाउजेंड आ रहा है। किंतु आपको फिर से दिखा दूं, फिर नहीं तो मेरे ऊपर दोषारोपण करोगे। ये बोला था ये लेना है after charging interest on fixed capital, तो यहां से आपको माइनस करना पड़ेगा इंटरेस्ट ऑन फिक्स्ड कैपिटल। अच्छा, किस किस का माइनस करना है? सारे Partner का इंटरेस्ट, गुडविल वैल्यूएशन कर रहे हैं। तो पीटर का कैपिटल इधर, ओहो कहां है, इतना काटाकुटी हो गया ना, इधर मैं दिखाता हूं तीनों Partner का कैपिटल मैं आपको दिखाता हूं। देखो पीटर का दस हजार, पॉल का पांच हजार, प्रिंस का पांच हजार, दिखाई दिया? पीटर पॉल प्रिंस दस हजार, पांच हजार और पांच हजार, टोटल कितना हो गया? बीस हजार। इसका कितना परसेंट बोला था? टेन परसेंट बोला था ना। बोलना हाँ कि ना, देख के समय बोलना, बार बार क्या मैं ही बोलूं दिखा दिखा के? बोला नहीं तो कौन बोलेगा, पड़ोसी बोलेगा ना। कैसा बच्चा है,
चला गया चला गया।
नीचे बोला था शायद, ये रहा, ये देखो, interest on fixed capital ten percent per annum. खुश? हाँ, तो ये माइनस करके क्या आ रहा है, इस पे जरा सा तवज्जो दीजिए, तवज्जो। वन लाख सेवन थाउजेंड, ज्यादा नाम लिखना है तो लिख लो, adjusted average profit. Are you understanding? Are you understanding? हो गया, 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 हो गया। हम्म, हम्म, हम्म। अब आगे चला जाए पक्का। अब क्या करना है मुझे, गुडविल निकालना है। तो इजी अब तो हो ही गया है। तो तुम्हारा एवरेज एडजस्टेड प्रॉफिट कितना है, one lakh seven thousand. Number of years purchase कितना बोला था भैया? टू बोला था। कहां बोला भैया, हमको दिखाई नहीं दे रहा है। टू इयर्स परचेज, देखो देखो यहां दिखाई देगा, अरे ये देखो दिखाई दे रहा है टू इयर्स परचेज, तो इंटू टू कर दो, तो गुडविल कितना आ गया, दो लाख चौदह हजार, दो लाख चौदह हजार। हमको तो उसको देना है गुडविल, क्या नाम है Partner का, क्या नाम है, पीटर। तो मैं लिखा रहा हूं Peter's share in goodwill. Peter का शेयर टू बाई फोर था, याद है? तो टू लाख फोर्टीन का टू बाई फोर कर लीजिए, देखिए वन लाख सेवन थाउजेंड ही आ रहा है। अच्छा मैं बहुत ज्यादा फास्ट तो नहीं कर रहा हूं ना ये वाला सम, क्योंकि मुझे थोड़ा धीरे धीरे ही जाना है, तो ये सम समझने में बच्चों को थोड़ा असुविधा रहता ही है। इंग्लिश भी खराब है अपना, दिमाग भी खराब है, <laughs> तो कैसे चलेगा? मतलब भैया आप जिस तरह का बेइज्जती करते हैं ना, रुकिए एक बार एग्जाम हो जाने दीजिए फिर बताते हैं। एग्जाम तब तो आपका जरूरत है, कुछ कर नहीं पाएंगे, फिर आएंगे हॉकी स्टिक लेके। रुकिए हम, हम लोग कंट्रीब्यूशन करेंगे सब, हॉकी स्टिक लेके आएंगे।
भाई अभी करने से क्या होगा, इसका तो इंटरमीडिएट भी है, तब तक तो हम सेफ हैं, फाइनल भी है। चलो आगे, एक लाख सात हजार, तो मेरे को शेयर ऑफ गुडविल मिल गया वन लाख सेवन थाउजेंड। मैं बगल में लिख दिया, ये वर्किंग नोट नंबर कितना था, वन था ना, वन ही था, हाँ वन। बाबा, किंतु एक चीज अच्छा हो गया, ये वाला जब डेथ कर रहे हैं उसके अंदर गुडविल एडजस्टमेंट टेबल का जरूरत नहीं पड़ रहा है, हाँ वो कम से कम बच गए, कुछ तो आराम है। चलो ठीक है, मैं सब आगे पढ़ता हूँ। इतना दूर क्लियर हो गया सबको, एकदम क्लियर है? हाँ, अब मैं जहाँ था मैं वहाँ से आगे चलता हूँ, मैं यहाँ पर पढ़ लिया था, आगे पढ़ रहा हूँ। The firm has taken, दादा the firm has taken out a joint life policy of one lakh. वो Joint Life Policy लिया है और डेथ हो गया तो इंश्योरेंस कंपनी से वो पूरा वो मिलता है, पॉलिसी वैल्यू एक लाख मिलेगा, उसमें वो पीटर अपना शेयर लेगा। आगे, beside the partner has severally insured their lives for fifty thousand. क्या बोला देखा है, सेवरली इंश्योर किया मतलब अलग अलग इंश्योरेंस बनाया, सेपरेट लाइफ पॉलिसी फिफ्टी थाउजेंड ईच, हर एक के लाइफ में कितना है, पचास हजार करके। The premium in respect thereof being charge to profit and loss. अच्छा, प्रीमियम पीएल में चार्ज करता है मतलब मेथड वन फॉलो करता है, इसमें मैं, मेरे को क्या दिक्कत है। The surrender value of policy thirty percent of face value. सुनो ना, सुनो ना, मेरा बात सुनो ना, जो जेएलपी है ना, जेएलपी, उसका तो पूरा पॉलिसी वैल्यू एक लाख मिलेगा, किंतु जो सेपरेट लाइफ पॉलिसी है ना उसमें पीटर का पूरा पचास हजार मिलेगा, क्योंकि डेथ हो गया तो पॉलिसी वैल्यू मिलेगा, किंतु पॉल और जो प्रिंस है ना उसका तो सरेंडर वैल्यू मिलेगा। अरे बोलो, अब ये टोटल जो है इसमें पीटर अपना टू बाई फोर शेयर लेके जाएगा, तो टू बाई फोर कहां से है? अरे two is to one is to one है यार, ये फालतू बात मत करो अब मेरे साथ। Two is to one is to one है, बोलो बोलो बोलो, समझ में आ रहा है? मतलब सुनो ना, मैं एक और चीज समझ गया, मुझे करंट अकाउंट में आके लिख देना चाहिए by share in policy, policy policy by share in क्या लिखना चाहिए, पॉलिसी। और इसमें मैं एक वर्किंग नोट नंबर टू बनाने चला आपके लिए, वर्किंग नोट नंबर टू बनाने चला सर आपके लिए। और मैं आगे बढ़ा सर, आगे बढ़ा वर्किंग नोट टू करने के लिए, घबराइए नहीं। मैं लिखा वर्किंग नोट नंबर टू, अ, क्या नाम, क्या निकालना था इसमें से हम लोग को, पीटर्स शेयर इन पॉलिसी। पहले तो देखो इंश्योरेंस कंपनी से पॉलिसी का कितना कितना रुपया मिलने का है, तो पहले मैं बात करता हूँ जेएलपी का, that is joint life policy. अपना Joint Life Policy कितने का था, Joint Life Policy कितने का था गजनी लोग? वन लाख। तो Joint Life Policy में अगर डेथ हुआ है तो पूरा पॉलिसी वैल्यू एक लाख मिलने का है, तो एक लाख आएगा घर में, मतलब फर्म के पास। अब बात कर लेते हैं सेपरेट Life Policy का। मैं अलग अलग एंट्री नहीं कर रहा हूं, सारा पॉलिसी एक साथ लिख दे रहा हूं, ठीक है ना। सेपरेट Life Policy अंडरलाइन किया, पहले लिखा पीटर, पीटर का तो पॉलिसी वैल्यू आएगा, नहीं समझा, पॉलिसी वैल्यू पचास हजार। पॉल बाबू और प्रिंस बाबू ये लोग जिंदा, ये लोग मरा नहीं है, तो क्योंकि जिंदा है तो इनका कौन सा वैल्यू लिया जाता है, कौन सा वैल्यू लिया जाता है? हाँ, इन दोनों का सरेंडर वैल्यू लेना है, सरेंडर वैल्यू। और ये लोग बोल रहे हैं सरेंडर वैल्यू थर्टी परसेंट है, मतलब पचास हजार का थर्टी परसेंट यानी पंद्रह हजार सरेंडर वैल्यू लेना है, इन लोग का मिलेगा पचास हजार का थर्टी परसेंट। आज पंद्रह हजार एडजस्ट होगा इन लोग का, पंद्रह दूनी तीस, पचास, कितने हो गए? अस्सी। देख तो मैं ठीक लिख रहा हूं क्या? क्या ये वन लाख एट्टी बन रहा है? I don't know baby, you can you tell me? बोला लगता तो है सर। अच्छा सुनो ना, किसका शेयर ऑफ पॉलिसी निकाल रहे थे हम लोग? पीटर। तो मैं लिख रहा हूं पीटर्स शेयर इन पॉलिसी, कि फर्म को टोटल मिल रहा है एक अस्सी, जिसमें से पीटर का शेयर कितना है? टू बाई फोर। तो टू बाई फोर मतलब कितना होगा? Ninety thousand. हम्म। अरे देखो एक बार ये वाला थोड़ा सा मिस हो गया, आप लोग ये वाला लिख लो तो जरा सा, शेयर इन प्रॉफिट, ये थोड़ा सा मेरे से मिस हो गया, गलती से पॉज हो गया था। आप लोग क्या लिए, मैं फिर से एक बार बता देता हूं। सबसे पहले आप 2015 का प्रॉफिट लोगे, उसको बोला था इंक्रीज बाय 25% करने, तो इसको 25% से इंक्रीज कर दिया। समझ में आ रहा है मैं क्या निकाल रहा हूं जानते हो ना? पीटर को कितना मिलेगा शेयर ऑफ प्रॉफिट 9 महीने का, तो ठीक है सर, ये 25% इंक्रीज बोला था सम में, तो मैंने सम को इंक्रीज कर दिया, इंक्रीज कर दिया सर, इंक्रीज कर दिया। कहां पर बोला था देखो मैं दिखा देता हूं, इंक्रीज बाय 25%, ये मैंने कर दिया सर। और इंक्रीज करने के बाद ये जो प्रॉफिट आया ये आ गया 16 का प्रॉफिट। अब ये प्रॉफिट ऐसे तो बांट नहीं पाएंगे, एप्रोप्रिएशन करना पड़ेगा। ये लोग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोला था, किंतु ध्यान रखना in the year of death deceased partner को इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं दिया जाएगा। तो इस बार पीटर जो मर गया था पार्टनर, उसको तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मिलेगा, तो पॉल और प्रिंस को मिलेगा। तो देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैंने पॉल और प्रिंस का दिया 5000 5000 फिक्स्ड कैपिटल पे 10% करके जो है वो क्या है, डिविजिबल प्रॉफिट आ जाएगा।
और ये जो प्रॉफिट है ये पूरे साल का प्रॉफिट है ना, पीटर को कितना मिलेगा? तो पीटर नौ महीना जिंदा था तो नाइन बाई ट्वेल्व, नौ महीने का प्रॉफिट, इसमें पीटर का शेयर कितना है टू बाई फोर करके आ जाएगा। आप एक बार यहाँ तक पॉज करके लिख लो बच्चे, थोड़ा सा सिस्टम में प्रॉब्लम हो गया था तो ये आपका मिस हो गया था। एक बार आप पॉज करो लिख लो, मैं थोड़ा आगे बढ़ जाता हूँ, समझ आया? मैं आगे बढ़ जाता हूँ बच्चे, आगे बढ़ जाता हूँ। Six seven one two five, six seven one two five, six seven one two five, ये निकल गया। अच्छा ये वाला तो वर्किंग पहले किया हुआ ही है, सेपरेट Life Policy का शायद सबका, हेलो, हम्म, सेपरेट Life Policy का वर्किंग किया हुआ ही है, ये तो ठीक ही है। मैं चला गया, गुडविल का वर्किंग किया हुआ ही है, ठीक ही है। मैं आ गया यहाँ पर, यहाँ पर, कहाँ पर, कहाँ पर, हाँ ये रहा। ये वर्किंग नोट नंबर कितना था अपना? थ्री। मैंने लिखा working note three, share of profit यहाँ लिखा दिया sixty seven one two five. देख लो अगर आपका इस अकाउंट में कुछ मिस हुआ हुआ है तो एक बार लिख लो बच्चे, देख लो। इस अकाउंट में सारा चीज हो गया, इस अकाउंट में सारा चीज हो गया, कुछ छूटा हुआ है तो देख लो सर, मैं फिर आगे बढ़ता हूं सर। कुछ छूटा हुआ है तो देख लो, मैं फिर आगे बढ़ता हूं सर। कुछ छूटा हुआ है तो देख लो, मैं फिर आगे बढ़ता हूं। हो गया। अब देखो ये वाला कैपिटल अकाउंट भी देख लो, कुछ छूटा हुआ है तो देख लो, सब हो गया, रिवैल्यूएशन वगैरह हो गया। वो रिवैल्यूएशन बोला था ना, बीस हजार रुपए का प्रॉफिट आया, अपवर्ड रिवैल्यूएशन था, प्रॉफिट था तो उसका पोस्टिंग कर दिए थे, हो गया। अब देखो सम में मैंने सारा डेटा पढ़ लिया सर, कोई डेटा नहीं बाकी है। तो अब लास्ट में Partner पीटर का जो भी बचा है उसको एग्जीक्यूटर को देना है, तो हम लोग क्या करेंगे ना, बस अब एग्जीक्यूटर अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। Thirty nine sixteen to Peter's executor account, Peter's executor account, ये कितना रहा, बीस हजार, ट्वेंटी आ रहा है ना, देख लो एक बार सारे बच्चे लोग, ये टोटल मोटल आप कर लेना। अच्छा एक चीज देखो, एंट्री क्या बना इधर देखो, Peter's capital to Peter's executor twenty thousand, तो एग्जीक्यूटर में जाके पोस्टिंग करना पड़ेगा, बोलो क्या, हाँ थर्टीएथ सितंबर को ही by Peter's capital, Peter's capital कितना, ट्वेंटी उठा के लाया कैपिटल से, समझ आ रहा है, ट्वेंटी थाउजेंड पीटर्स कैपिटल। तो ए लिख दिया यहां पर, ये पीटर है, पीटर है, पीटर, ये Partnership में एबीसी इतना पीछा नहीं कर लिया है ना, एबीसी निकल जाता है। तुम लोग से भी होता होगा, मेरे से भी होता है।
ये तो हम भी यही लिखे थे।
हाँ अच्छा, इसके बाद वो कहाँ गया, कहाँ गया, हाँ ये अकाउंट बंद हो गया। अब चले गए करंट अकाउंट में। अब लास्ट में करंट अकाउंट में भी जितना बैलेंस है सब कौन लेके जाएगा, एग्जीक्यूटर। तो डाल दो पीटर एग्जीक्यूटर। पीटर तो मर गया, अब उसका एग्जीक्यूटर को ही दोगे। पीटर को देना है तो दूसरा दुनिया में जाना पड़ेगा, तुम जाके दे दो भाई, हम तो एग्जीक्यूटर को ही देंगे। हम्म, तुमको हड़बड़ी है कहीं और जाने का, मेरे को तो नहीं है भाई। बीस, एक लाख सात हजार, sixty seven one two five plus ninety, ये कितना हो गया, two lakh eighty four one twenty five, two lakh eighty four one two five minus ये करने के बाद two lakh seventy one one twenty five, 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 two lakh seventy one one twenty five. तो एंट्री क्या बना, इधर देखो, इधर देखो, पीटर्स करंट टू एग्जीक्यूटर दिखाई दे रहा है। तो एग्जीक्यूटर में क्या पोस्टिंग करोगे,
Periods current by.
By Peter current. Figure ठीक आ रहा है, फिगर ठीक आ रहा है। तो मैं यहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया, थर्टीएथ सितंबर को पोस्टिंग कर दिया बाय मेरे भाई, बाय पीटर्स बिजली अकाउंट। हाँ अरे करंट, करंट बिजली नहीं, ऐसे मजाक में बोले, two seventy one one twenty five. बिजली सुनते ही लड़का लोग ज्यादा एक्साइटेड हो जाता, पता नहीं क्यों। थर्टी नाइन सिक्सटीन, ये बैलेंस कर लो सर इस अकाउंट का, two ninety one one twenty five. मतलब पीटर के एग्जीक्यूटर को कितना रुपया देना है, two ninety one one twenty five. Peter के एग्जीक्यूटर को कितना देना है, two ninety one one twenty five. यही पूछा था ना एग्जीक्यूटर को, लीगल एयर को कितना देना है, तो ये देना, ये एक्चुअली फाइनल आंसर आपका, ये फाइनल आंसर। तो हम बोल सकते हैं इसी के साथ हमारे ये सम समाप्त हुए। बढ़िया सम है सर, इस सम को कम से कम तीन से चार बार प्रैक्टिस कर, सम खत्म।